हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट टाइम हम लोग पढ़े थे Mathematical Logic और पिछली बार हम लोगों ने एक्सरसाइज 1.8 खत्म कर लिया था। सो, आज के वीडियो में we are going to start with exercise 1.9। Now exercise 1.9 start करने से पहले तुम लोग को पता है एक्सरसाइज 1.9 में पूरे लॉजिक चैप्टर का सबसे कॉम्प्लेक्स टॉपिक कवर किया गया है। पूरे लॉजिक चैप्टर में बच्चा 1.1 पढ़ लेता है, 2 पढ़ लेता है, 1.8 तक सब पढ़ लेता है, 1.10 भी पढ़ लेता है, बस एक एक्सरसाइज स्किप कर देता है बच्चा। कौन सा? एक्सरसाइज 1.9। चाहे वो Commerce का स्टूडेंट हो चाहे साइंस का स्टूडेंट हो, साइंस वालों को भी पता है Mathematical Logic एक चैप्टर है, उनके चैप्टर में भी जब 1.9 वाले क्वेश्चंस आते हैं ना, वो लोग स्किप कर देते हैं। अब ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि 1.9 में we have to study some law. हम लोगों को क्या पढ़ने हैं? कुछ लॉ पढ़ने हैं, कुछ ऐसे रूल्स पढ़ने हैं, कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन पढ़ने हैं जिनका यूज़ करके हम लोग लॉजिक के कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। और ये लॉ किसी के पल्ले नहीं पड़ता, किसी को समझ ही नहीं आता यार लॉ में बता क्या रहा है क्या नहीं बता रहा है। इतने सारे लॉ हैं, इतने सारे लॉ हैं, समझ में ही नहीं आता यार इसको याद रखूँ, इसको याद रखूँ, इसको याद रखूँ, इसको याद रखूँ, किसको किसको याद रखूँ। पहली बात तो लॉ समझ में नहीं आता। एक बार अगर गलती से समझ में आ गया तो याद नहीं होता। अरे मान लो कि समझ में भी आ गया और बैठ के बस रट रट के याद भी कर लिया पूरा, जब क्वेश्चन आता है ना तो क्वेश्चन में समझ में नहीं आता यार इधर इतने सारे लॉ पढ़े थे, इतने सारे लॉ पढ़े, तब इधर कौन सा लॉ लगाऊं। 50 लॉ तो मैंने पढ़ लिए, 10-12 लॉ मैं पढ़ के आया हूँ, अब वहाँ पे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है, पहला वाला लॉ लगाऊँ, दूसरा लगाऊँ, चौथा लगाऊँ, पाँचवा लगाऊँ, दसवां लगाऊँ, कौन सा लॉ लगाऊँ, और आखिर में होता क्या है, क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता। सो, आज के इस वीडियो में we are just going to cover these laws. हम लोग आज के वीडियो में सिर्फ इन लॉ के बारे में पढ़ेंगे। We are not going to start with the question part. Exercise 1.9 का कोई भी क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में स्टार्ट नहीं करेंगे। We are just going to study about the laws. क्या क्या लॉ हम लोगों को 1.9 करने से पहले पता होने चाहिए, ये लॉ होता क्या है, इतने सारे लॉ क्यों हैं, अच्छा इतने सारे लॉ हैं तो उनको समझेंगे कैसे, एक बार समझ गया तो याद कैसे रखेंगे, और याद हो गया तो यूज़ कैसे करना है, वो तो एक्सरसाइज करते टाइम सीख लेंगे जब क्वेश्चन करेंगे तब। लेकिन फ़िलहाल आज के वीडियो का पर्पस बस इतना है, लॉ क्या है, लॉ क्यों है, कैसे बना और कैसे याद रखेंगे इतने सारे लॉ को, वो अपने आज के वीडियो का पर्पस है। And this is going to be the best video. Logic में जाओ, जितना वीडियो तुम लोगों को ढूंढना है ढूंढ लो, लॉ के ऊपर तुम लोगों को लॉ बहुत मुश्किल है, तुम लोगों को लॉ उसमें समझ में आ जाएगा। लेकिन इस वीडियो में मैं अपनी तरफ से गारंटी, मुझे दूसरे वीडियो का नहीं पता उसमें समझेगा नहीं समझेगा, मेरी वीडियो की मेरी गारंटी, अगर तुमने वीडियो को एक बार भी अच्छे से देखा सारे के सारे लॉ एक बार में समझ में आ जाएंगे। स्टार्ट करते हैं। अच्छा इतना मैं बोल चुका, इतने सारे लॉ, इतने सारे लॉ, कितने लॉ हैं भाई, एक बार दिखाता हूँ तुम लोगों को। ज़रा पीछे चलते हैं स्क्रीन पे।
यहाँ पर देखते हैं, देखो दिख रहा है, है ना, देखो यहाँ से स्टार्ट होता है idempotent law, associative law, commutative law, idempotent law, associative law, commutative law, distributive law, identity law, complement law, involution law, double integration भी, डबल निगेशन भी बोलते हैं उसको, De Morgan's law, contrapositive law. और तुम लोगों को देखो यहीं पे कितने गिन लिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ लॉ तो इधर ही गिन लिए। अब मैं एक बात बताऊं, ये नौ से तुमको दिख रहा है, अभी और भी लॉ बाकी हैं। कुछ ऐसे लॉ हैं, कुछ अनसेड लॉस जो यहाँ पर दिए नहीं हैं, पर जब तुम क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना तो उन लॉ का यूज़ तुमको करना पड़ेगा। बिना उन लॉ को यूज़ के तुम्हारा आंसर नहीं निकलेगा। मतलब ये जो नौ तुमको दिखाई दे रहे हैं, ये तो सिर्फ दिखाई दे रहे हैं, अभी ख़त्म नहीं हुआ, अभी लॉ तो और बाकी है, अभी इसके बाद भी दो तीन लॉ एक्स्ट्रा हैं जो मैं तुम लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। और एक चीज़ देखो ज़रा, ये एक एक लॉ के लिए ना, अच्छा नॉर्मली हम लोग कुछ भी पढ़ते हैं मैथ्स में तो यार एक लॉ रहेगा तो एक फार्मूला रहेगा। यहाँ पर देखो ये एक लॉ, इसके दो दो फॉर्मूले, एक फार्मूला इधर पे, एक फार्मूला इधर पे, इस लॉ का दो फार्मूला, एक फार्मूला इधर एक इधर, कम्यूटेटिव का दो, इसका दो, इसका दो, इसका दो, सबका दो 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 दो, nine law, nine into two eighteen, eighteen फॉर्मूले यहाँ पे तुमको लाइन से सारे फॉर्मूले हैं, सारे फॉर्मूले एटीन फॉर्मूले लाइन से तुमको दिख रहे हैं यहाँ पर। और मैंने बोला ना हम लोग छः सात तो फॉर्मूले एक्स्ट्रा पढ़ेंगे, मिला जुला के we are going to study about twenty two to twenty twenty three formula in law के बेसिस पे। वो सब अपने को याद रखना है। वो भी अरे फॉर्मूला याद करने में दिक्कत नहीं है, दिक्कत किधर है, सारा तो P Q P Q P Q P Q भर रखा है, कैसे याद करेंगे? सारे फॉर्मूले में P Q P Q P Q and और एंड और एंड और, खिचड़ी बन जाती है बाद में। एक बार पढ़ने को तो बच्चा पढ़ लेता है, बाद में जब आता है ना सब सामने करने के लिए तो ऐसा दिमाग में घूम रहा होता है, हाँ बहुत सारा पी, बहुत सारा क्यू, एंड और एंड और, बीच में ऐसा ये एंड है ये और है, एग्जाम में अपने को ऐसे दिखाई देता है ये क्या बन गया, <laughs> क्या बन गया, मिठाई बन गई, काजू कतली बन गई। यहाँ पे दिमाग में काजू कतली चल रही होती है, कुछ नहीं समझ में आता है क्या करे क्या नहीं करे, समझ में आया? पर डरने की बात नहीं है, मैं तुम लोगों को डरा थोड़ी रहा हूँ, मैं तो बस इतना बता रहा हूँ कि हाँ थोड़ा सा मुश्किल है पर कर लेंगे, इतना कोई दिक्कत नहीं है यार। अगर अच्छे से पढ़ेंगे तो काहे नहीं कर लेंगे, सब कर लेंगे, ठीक है। स्टार्ट करें पढ़ना, एक एक करके समझेंगे। पहले समझते हैं लॉ क्या है, क्यों है। चलो ठीक है, स्टार्ट करें। यहाँ पर आ जाओ, लेट अस स्टार्ट। इसको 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 हटा देते हैं ना, अरे इसको लेके हम लोग क्या करेंगे, ओ नो ओ नो, ऐसे ही मिटा देते हैं इसको। चलो चलो ठीक है, स्टार्ट करें। चलो यहाँ पर देखो, we are going to study what, हम लोगों को पढ़ना क्या है, हम लोगों को पढ़ना है लॉ।
अब लॉ का मतलब क्या होता है तुम सब लोग जानते हो यार। लॉ यानी रूल्स, लॉ यानी रूल्स। अपना जैसे देखो अपना कंट्री है इंडिया, इंडिया में बहुत सारे लॉ होंगे, बहुत सारे लॉ होंगे मतलब क्या कि तुम चोरी नहीं कर सकते, अगर तुमने चोरी की तो तुमको इतने साल की सज़ा मिलेगी, है ना। अगर तुम किसी के साथ धोखा कर रहे हो तो तुम पे सेक्शन 420 लगेगा, तुमको इतने महीनों की सज़ा मिलेगी। इंडिया में बहुत सारे लॉ हैं, बहुत सारे रूल्स हैं। लॉ यानी रूल्स होते हैं। रूल्स ऐसी चीज़ें जो तुमको फॉलो करना पड़ेगा, मतलब ऐसा नहीं तुम्हारे, तुम्हारे मतलब ऑप्शन में नहीं है तुम्हारे पास कि मैं चाहूँ तो फॉलो करूँ, मैं चाहूँ तो नहीं फॉलो करूँ। रूल्स ऐसी चीज़ें होती हैं जो तुमको फॉलो करना पड़ेगा। अब पता है जब तुम मैथ्स पढ़ते हो ना, मैथ्स हम लोग थोड़ी मतलब मैथ्स की बात करते हैं, लॉजिक बाद में देखेंगे, पहले मैथमेटिक्स की बात करते हैं। मैं क्या बोल रहा हूँ, जब हम लोग मैथ्स पढ़ते हैं तो मैथ्स पढ़ते टाइम ना उसमें भी बहुत सारे लॉ होते हैं, बहुत सारे रूल्स होते हैं। कैसे रूल्स होते हैं? जैसे मुझे एक चीज़ बताओ कि अगर मैंने लिखा थ्री प्लस टू तो आंसर कितना आएगा? आंसर आएगा फाइव। अच्छा अगर मैं ऐसा लिख दूँ टू प्लस थ्री तो तभी आंसर कितना आएगा? सिक्स आएगा क्या? टेन आएगा? नहीं, तभी भी आंसर कितना आएगा? फाइव आएगा। तो हम लोग ने एक चीज़ देखी यार, थ्री प्लस टू लिखूं या टू प्लस थ्री लिखूं, मतलब नहीं बदलता, आंसर वही आता है। थ्री प्लस टू में भी आंसर वही आ रहा है, टू प्लस थ्री में भी आंसर वही आ रहा है, है ना। इसका मतलब मैथ्स का रूल है कि थ्री प्लस टू को टू प्लस थ्री भी लिखा जा सकता है। ये छोटी सी चीज़ जो तुमको आज समझ में आती है ना, इसको एक लॉ बोलते हैं। ये भी एक लॉ है, ये भी एक रूल है कि थ्री प्लस टू को टू प्लस थ्री लिखा जा सकता है। These are called law. अच्छा तुमने कभी पढ़ा होगा, अगर मान लो यहाँ पर एक्स लिखा है बाहर और ब्रैकेट के अंदर ऐसा लिख के दे दिया है एक्स प्लस टू ऐसे, और तुमको बोला जाए इसको सॉल्व करके दिखाना बच्चा, तो तुम लोग क्या बोलोगे कि अरे सर ये जो एक्स है और ये जो ब्रैकेट है इनके बीच में कोई साइन नहीं, मतलब ये लोग मल्टीप्लाई हो रहे हैं। ये लोग क्या हो रहे हैं? मल्टीप्लाई हो रहे हैं। और मल्टीप्लाई जब होगा तो क्या होगा, ये x एक बार इस x के साथ मल्टीप्लाई होगा और ये x एक बार इस टू के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो x इंटू एक्स आंसर आ जाएगा एक्स स्क्वायर। फिर बीच में प्लस लिखा था तो हम लोग भी बीच में क्या लिखेंगे, प्लस लिखेंगे, और ये x इंटू टू आंसर क्या आ जाएगा, टू एक्स। ऐसा तुम बोलोगे, है ना। ऐसा होता है कि नहीं होता है? इतनी तो मैथमेटिक्स अपने को आती है ना। एक्स अंदर एक बार इसके साथ जाएगा एक्स स्क्वायर, एक बार टू के साथ जाएगा two x. This is also a law, ये भी एक लॉ है, ये भी एक रूल है मैथमेटिक्स का। इन लॉ को, इन रूल्स को हम लोग डेली यूज़ करते हैं। हम लोग जब भी मैथ्स का कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, क्या हम लोग इसका यूज़ नहीं करते? हम लोग कभी थ्री प्लस टू को टू प्लस थ्री नहीं लिखते? लिखते हैं हम लोग। अगर तुम लोग कभी मान लो तुमने टेंथ स्टैंडर्ड में क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ा था, तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में क्या होता था, क्वाड्रेटिक इक्वेशन में कभी कभी ऐसा लिख के देता था two x plus x square minus five equal to zero. तो तुम क्या करते थे, तुम बोलते थे नहीं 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 ये गलत है, स्क्वायर वाले को पहले लिखेंगे। तो तुम पहले एक्स स्क्वायर लिखते थे, बाद में टू एक्स लिखते थे, बाद में माइनस फाइव लिखते थे, इक्वल टू जीरो करते थे।
है ना, क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन ऐसे नहीं लिखा जाता, पहले एक्स स्क्वायर वाला स्टार्टिंग में होना चाहिए, फिर उसके बाद एक्स वाला टर्म आना चाहिए, फिर उसके बाद कांस्टेंट वाला टर्म आना चाहिए, इक्वल टू में जीरो। तो तुमने किया क्या, तुमने इन दोनों की पोजीशन को इंटरचेंज कर दिया, चेंज कर दिया। जैसे मैंने यहाँ पे थ्री प्लस टू को टू प्लस थ्री लिखा था और तुमने कर दिया ऐसे ही बिना सोचे समझे, क्योंकि तुमको पता है कि चेंज करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पोजीशन को चेंज किया जा सकता है। एंड यहाँ पर तुम लोगों ने एक लॉ का यूज़ किया, तुमने एक रूल का यूज़ किया, मैथमेटिक्स का रूल की पोजीशन को चेंज किया जा सकता है। यहाँ पर जब तुमने, तुमको ऐसे क्वेश्चंस बहुत सारे दिखते होंगे मैथ्स में, तुम फटफट फटफट अरे एक्स को एक बार इधर मल्टीप्लाई किया, एक बार इधर मल्टीप्लाई किया, ये भी एक लॉ था, ये भी एक रूल था, तुमने यूज़ कर लिया, बस तुमको पता नहीं कि वैसा कोई रूल होता है। मतलब मैथमेटिक्स में बहुत सारे रूल्स हैं जो हम लोग डेली लाइफ में जब भी हम लोग मैथ्स का कोई क्वेश्चन करते हैं ना, हम लोग उसमें कितने दस पंद्रह लॉ ऐसे यूज़ कर लेते हैं एक एक क्वेश्चन के अंदर, बस अपने को पता नहीं होता कि हाँ हम लोग कोई लॉ का यूज़ कर भी रहे हैं, क्योंकि हम लोगों को बचपन से वो चीज़ें पढ़ाई गई हैं, हम लोगों को पता है कि हाँ ऐसे होता है। पर जब मैं बात करूँगा लॉजिक की, जब मैं किसकी बात करूँगा, लॉजिक, यार हम लोग यहाँ पे तो लॉजिक पढ़ रहे हैं, है ना। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, जैसे मैथ्स में इतने सारे लॉ हो सकते हैं, रूल्स हो सकते हैं, क्या लॉजिक में ऐसा रूल नहीं हो सकता? जैसे मैथ्स में होता है ना थ्री प्लस टू को टू प्लस थ्री भी लिखो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो क्या लॉजिक में ऐसा कोई रूल नहीं हो सकता कि यार पी एंड क्यू लिखा हुआ है, पी कंजंक्शन क्यू यानी पी एंड क्यू लिखा हुआ है, तो मैं इसको क्यू एंड पी लिख दूँ, हाँ ना, और कोई फ़र्क नहीं पड़े, दोनों सेम रहे। जैसे यहाँ पर देखो, यहाँ पे मैंने क्या बोला, थ्री प्लस टू को टू प्लस थ्री लिखा जा सकता है, तो क्या यहाँ पर पी एंड क्यू को क्यू एंड पी लिखा नहीं जा सकता? क्या लॉजिक में से लॉ नहीं हो सकते, लॉजिक में से रूल्स नहीं हो सकते? ऑफकोर्स हो सकते हैं यार, वो तो मैथ्स का हिस्सा है, मैथ्स का ही पार्ट है, मैथमेटिक्स में ही पढ़ रहे हैं ना हम लोग लॉजिक। तो अगर यहाँ पे ऐसे रूल्स पॉसिबल है तो वो क्यों पीछे रहेगा, वो भी अपने रूल्स बनाएगा, उसके भी लॉ होंगे। तो आज के टाइम, आज के इस लेक्चर में हम लोगों को सिर्फ यही सब पढ़ना है, वो रूल्स जो हमने मैथ्स में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, बस सेम रूल्स को हम लोगों को इस बार किसके नज़र से देखना है, लॉजिक के नज़र से देखना है, लॉजिक के रिस्पेक्ट में उन्हीं रूल्स को पढ़ना है। समझ में आया? और कुछ भी हार्ड नहीं है, वही चीज़ें जो तुम आज तक बचपन से अभी तक करते आए हो, बचपन से तुम्हारे टीचर्स ने तुमको सिखाया, सेम चीज़ पढ़ेंगे, बस फ़र्क इतना होगा आज तक मैथमेटिक्स में कर रहे थे, आज किस में करेंगे, लॉजिक में करेंगे। और बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए ना हम लोग हर लॉ को मैथ्स के रिस्पेक्ट में समझेंगे। हम लोग देखो, हम लोग कभी भी लॉजिक का कोई लॉ पढ़ेंगे ना, मैथ्स में भी लगा के देखेंगे, अच्छा मैथ्स में ऐसा लगता था, अब लॉजिक में लगा रहे हैं तो ऐसा आया। समझ में आया? चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं, अब ज़्यादा बकवास नहीं करेंगे, लॉ पढ़ना स्टार्ट करते हैं। बहुत सारे लॉ है अपने पास, टाइम नहीं है ज़्यादा। अच्छा इधर देखो, लॉ तो बहुत सारे हैं, मैं दिखा दिया इतने सारे लॉ हैं, तो क्या करेंगे, लाइन से पढ़ेगा पहले फर्स्ट फिर सेकंड फिर थर्ड फिर फोर्थ फिर फिफ्थ, नहीं ऐसे नहीं चलते।
हाँ, मेरे ख्याल से मतलब ऐसा ज़रूरी नहीं है, तुम चाहो तो तुम ऐसे पढ़ो, तुम चाहो तो तुम नीचे से ऊपर चले जाओ, तुम चाहो तो बीच में से आधा ऊपर पढ़ो आधा नीचे पढ़ो, तुम्हारी मर्जी है। अब मुझे जो फ्लो बेटर लगता है, मुझे लगता है कि हाँ पहले ये वाला लॉ बताना बेटर होगा, मैं उससे स्टार्ट करूँगा। तो I am going to start here with these three laws. मैं सबसे पहले तुमको पढ़ाऊँगा एसोसिएटिव लॉ, फिर पढ़ाऊँगा commutative law and then distributive law. Associative, commutative और डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, इन तीनों लॉ को मैं पहले पढ़ाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। एसोसिएटिव, कम्यूटेटिव और डिस्ट्रीब्यूटिव। तो पहला लॉ कौन सा है अपना? एसोसिएटिव है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अपना पहला लॉ। कौन सा लॉ है पहला वाला? एसोसिएटिव लॉ। एसोसिएटिव लॉ, ये अपना पहला लॉ है। चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं, देखते हैं एसोसिएटिव लॉ का मतलब होता क्या है। दोनों के रिस्पेक्ट में समझेंगे हम, यहाँ पर मैथ्स के लिए भी देखेंगे और लॉजिक के लिए भी देखेंगे। देखो मैथ्स अपने को पढ़ना नहीं है, लेकिन समझने के लिए ना मैथ्स का रेफरेंस बहुत अच्छा पड़ेगा। मैथ्स का रेफरेंस समझने के लिए बहुत ही अच्छा पड़ेगा। अच्छा, एक पूरे पूरे इसमें ना मैं लॉजिक और मैथ्स की बात साथ में कर रहा रहूँगा, है ना, तो थोड़ी सी कन्फ्यूजन ना हो इसलिए ध्यान रखना कि जो काम मैथमेटिक्स के अंदर मल्टीप्लिकेशन का होता है वो सेम काम लॉजिक में एंड का होता है। देखो ध्यान से सुनना, मैथ्स में जो काम मल्टीप्लिकेशन करता है लॉजिक में वही काम कौन करता है? एंड करता है, है ना। तो एंड मतलब मल्टीप्लाई, याद रखना, एंड का मतलब मल्टीप्लाई, एंड का मतलब मल्टीप्लाई, और और का मतलब क्या होता है? और का मतलब होता है प्लस। एंड का मतलब मल्टीप्लाई, और का मतलब प्लस। इसको दिमाग में बिठा लेना, एंड मतलब मल्टीप्लाई और मतलब प्लस। और याद रखना ये मेरा कोई मेरा ये मेरा खुद का लॉजिक नहीं है, ऐसा मेरा खुद का इंटरप्रिटेशन नहीं है कि मान लो कि एंड का मतलब मल्टीप्लाई होता है और का मतलब प्लस होता है, ऐसा नहीं है। तुम जब आगे हायर स्टडीज़ करोगे तो तुमको पता चलेगा एक्चुअल में एंड का मतलब मल्टीप्लाई ही होता है और का मतलब प्लस ही होता है। जब तुम आगे पढ़ोगे, जब तुम फिजिक्स पढ़ोगे ना, अच्छा तुम तो Commerce से, तुम फिजिक्स नहीं पढ़ोगे तुम, लेकिन आगे चल के मान लो तुमने B S C I T ले लिया, Commerce के स्टूडेंट हो, B S C I T ले सकते हो, तो तुमने अगर B S C I T ले लिया ना तो वहाँ पर तुमको बताया जाएगा कि एंड का मतलब मल्टीप्लाई होता है और और का मतलब क्या होता है, और का मतलब प्लस होता है। तो ये कुछ बातों को अपने दिमाग में रखना ताकि हम लोग इन, इस इंटरप्रिटेशन को एक बार समझ पाए अच्छे से। चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। अपना पहला लॉ क्या है? एसोसिएटिव लॉ। अपना पहला लॉ क्या? Associative law. मैथ्स में पहले समझते हैं क्योंकि मैथ्स से हम लोग ज़्यादा फेमिलियर है, फेमिलियर चीज़ पहले दिखेगी, ज़्यादा अच्छा लगेगा। अच्छा मेरे को एक बात बताओ, अगर मैंने ऐसा लिख के दिया है तुमको थ्री प्लस वन ब्रैकेट में और यहाँ पे लिखा है प्लस फोर, मुझे बताओ इन तीनों को ऐड करने के बाद आंसर कितना आएगा? थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, फोर प्लस फोर कितना हो जाएगा? आंसर आ जाएगा एट। थ्री प्लस वन, देखो पहले पहले ब्रैकेट वाले को प्लस करते हैं ना, तो पहले ब्रैकेट वाले को प्लस करेंगे, थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, फिर ये फोर और ये फोर, आंसर कितना आ जाएगा? एट। अच्छा अगर मैं ऐसा करूं कि मैं ऐसा लिख दूँ थ्री प्लस और ये जो वन प्लस फोर है इस पर ब्रैकेट बना दूँ, अब बताओ पहले ब्रैकेट वाले को प्लस करते हैं तो मैं क्या करूँगा, ये वन प्लस फोर करूँगा, ब्रैकेट में फाइव आएगा और ये फाइव प्लस थ्री कितना आ जाएगा आंसर? एट।
और अगर मैं ऐसा करूँ कि मैं ब्रैकेट बनाऊँ ही नहीं, थ्री प्लस वन प्लस फोर तीनों को एज इट इज़ लिख दूँ तो आंसर कितना आएगा बताना ज़रा। थ्री प्लस वन, तुम कैसे भी आगे से ऐड करो पीछे से ऐड करो कर सकते हो। थ्री प्लस वन फोर हो जाएगा, फोर प्लस फोर एट हो जाएगा। इसमें भी आंसर कितना आ रहा है, एट आ रहा है। मतलब चाहे मैं ब्रैकेट इधर बनाऊं, चाहे मैं ब्रैकेट इन दोनों पे बनाऊं, चाहे मैं ब्रैकेट नहीं बनाऊं, आंसर तीनों ही केसेस में क्या आएगा, सेम आएगा। आंसर तीनों ही केसेस में क्या आएगा, सेम आएगा। इसका मतलब ये तीनों स्टेटमेंट्स एक दूसरे के इक्वल है, ये तीनों ही स्टेटमेंट एक दूसरे के क्या है, इक्वल है। मतलब यहाँ पर ब्रैकेट लिखो, यहाँ पर ब्रैकेट लिखो, चाहे ब्रैकेट मत लिखो, तीनों सेम होते हैं, है ना। तो सेम चीज़ हम लोग यहाँ पर लॉजिक में लिखते हैं। अच्छा, मैंने यहाँ पे प्लस लिखा है और मैंने बोला प्लस मतलब क्या होता है अपने लिए, प्लस का मतलब होता है और। तो सेम चीज़ यहाँ पे लॉजिक में होता है कि अगर मुझे कभी P दिखाई दिया, Q दिखाई दिया, R दिखाई दिया और तीनों के बीच में प्लस है, प्लस यानी क्या लगा है, और लगा है, और लगा हुआ है, प्लस का मतलब और, यहाँ पे भी प्लस, यहाँ पे भी प्लस, प्लस मतलब और और और, और ब्रैकेट इधर बना हुआ है, ब्रैकेट किधर बना हुआ है, इधर P और Q के ऊपर, तब जो आंसर आएगा उसके बाद अगर P है, Q है, R है, तीनों के बीच में और लगा और ब्रैकेट Q और R के ऊपर है, और उसके बाद अगर P है, Q है, R है, तीनों के बीच में और और ब्रैकेट ही नहीं है, इन तीनों के आंसर क्या होंगे, सेम होंगे। मतलब ये is equal to this and this is equal to this. ध्यान से सुनना, तीनों ही और होने चाहिए, तीनों और। यहाँ पे देखो तीनों प्लस लिया था मैंने, और प्लस मतलब और होता है। जब तीनों और होंगे, तीनों जब और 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 होंगे, मतलब तीनों ही प्लस होंगे, तो चाहे ब्रैकेट तुम पी और क्यू पे बनाओ, चाहे ब्रैकेट तुम क्यू और आर पे बनाओ, चाहे ब्रैकेट मत बनाओ, तीनों का आंसर क्या आएगा, सेम। तीनों का आंसर क्या आएगा, सेम। तो ये अपना लॉ है कि this is equal to this, this is equal to this. इस लॉ का यूज क्वेश्चन में कैसे करते हैं? अच्छा, क्वेश्चन में कभी अपने को ब्रैकेट इधर दिखाई दिया, मैं देख रहा हूँ इधर भी और है, इधर भी और है, ब्रैकेट इधर बना है, पर मुझे ऐसा लग रहा है ना यार क्वेश्चन अगर ब्रैकेट इधर होता ना तो क्वेश्चन तुरंत सॉल्व हो जाता। तो मैं तुरंत क्या करूंगा, ब्रैकेट इधर से हटाऊंगा, इधर लगा दूंगा, क्योंकि मैं लगा सकता हूं। I know associative law. कौन सा लॉ? एसोसिएटिव लॉ बोलता है इधर का ब्रैकेट हटा के इधर लगा दो चलेगा, इधर का ब्रैकेट हटा के इधर लगा दो चलेगा, ब्रैकेट ही हटा दो तो भी चलेगा। समझ में आया? पक्का? अच्छा एक मिनट, एक मिनट, एसोसिएटिव लॉ भी खत्म नहीं हुआ। एसोसिएटिव लॉ में एक और चीज़ है। क्या एक और चीज़ है? अच्छा मुझे एक बात बताना, अभी हम लोगों ने प्लस लिया ना, मतलब हम लोगों ने अभी और की बात की, एंड रोने लगेगा यार, मेरे को नहीं देख रहे हो तुम लोग, है ना। एंड भी तो, एंड की भी तो कुछ अहमियत है, कुछ इंपॉर्टेंस है। यहाँ पर देखो, अच्छा मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर मैं ऐसा लिखूँ three into one into four, इस बार मैंने दोनों इंटू इंटू लिया, पिछली बार मैंने प्लस प्लस लिया था, इस बार क्या लिया, इंटू इंटू लिया। तो थ्री इंटू वन इंटू फोर, पहले किसको सॉल्व करते, ब्रैकेट को, तो इस ब्रैकेट को सॉल्व करता हूँ मैं, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री हो जाएगा, मतलब इसका आंसर थ्री आएगा, और जो थ्री आएगा और फिर मल्टीप्लाई होगा फोर से, थ्री फोर से कितना हो जाएगा ट्वेल्व, थ्री फोर से कितना हो जाएगा ट्वेल्व। तो इस केस में आंसर इज ट्वेल्व। अच्छा अगर मैं ऐसा कर दूं कि मैं ऐसा लिखूं three into one into four, मैं ऐसे लिखूं अब क्या होगा, देखो वन इंटू फोर क्या होता है, फोर होता है, और फोर थ्री ज़ा कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। पहले ब्रैकेट को सॉल्व किया, वन फोर ज़ा फोर, फिर फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, खत्म। अच्छा उसके बाद अगर मैं ऐसा लिख दूँ three into one into four, कोई ब्रैकेट ही नहीं बनाऊँ, कोई ब्रैकेट ही नहीं बनाऊँ, मैं ऐसे लिख दूँ तो थ्री वन ज़ा थ्री हो जाएगा और थ्री फोर ज़ा कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, खत्म। मतलब इस बार भी देखो, चाहे मल्टीप्लाई के केस में भी, चाहे मैं ब्रैकेट इधर बनाऊँ, चाहे मैं ब्रैकेट इधर बनाऊँ, चाहे मैं ब्रैकेट नहीं बनाऊँ, आंसर तो सेम आने वाला है। इसका मतलब क्या, अरे मल्टीप्लाई का मतलब क्या था, एंड। मल्टीप्लाई का मतलब क्या था, एंड था, ऊपर दिखाया था तुम लोगों को। और का मतलब प्लस होता है, मल्टीप्लाई, एंड का मतलब मल्टीप्लाई होता है। तो मैं क्या यहाँ पे ऐसे लिख सकता हूँ कि P and Q and R, देखो दोनों मल्टीप्लाई नहीं, दोनों एंड लगे होने चाहिए, और ब्रैकेट इधर बना दो, P and Q and R, इस बार ब्रैकेट इधर बना दो, और P and Q and R, चाहे ब्रैकेट मत बनाओ, ये तीनों ही क्या होंगे, इक्वल होंगे, तीनों ही क्या होंगे, इक्वल, एंड इन तीनों का आंसर सेम होता है। तुम चाहे ब्रैकेट इधर बनाओ, चाहे ब्रैकेट इधर बनाओ, चाहे ब्रैकेट मत बनाओ, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, सब चलेगा। समझ में आया? This was associative law. ये क्या है, एसोसिएटिव लॉ। तो सीधे सीधे बोलो ना, एसोसिएटिव लॉ क्या बोलता है? एसोसिएटिव लॉ देखो तुम लोग मैथ्स में हमेशा यूज करते आए हो। यहाँ पर एसोसिएटिव लॉ क्या बोलता है लॉजिक में, कि अगर दोनों और है, दोनों और है, तीन स्टेटमेंट्स दिए पी क्यू आर, दोनों बीच में और लगा हुआ है, तो चाहे ब्रैकेट इन दोनों पे बना दो, चाहे इन दोनों पे बना दो, चाहे मत बनाओ, सब सेम है। और तीनों अगर, दोनों अगर एंड दिए है तो चाहे ब्रैकेट इधर बनाओ, चाहे ब्रैकेट इधर बनाओ, चाहे ब्रैकेट मत बनाओ, दोनों क्या है, सेम है। एसोसिएटिव लॉ समझ में आया क्या? अगर नहीं समझ में आया वीडियो को एक बार रिवाइंड करना, वापस से देखना। मुझे तो नहीं लगता इतना धीरे धीरे पढ़ाया है कि तुम लोग टू एक्स पे करके देखोगे वीडियो को तो भी समझ में आ जाएगा। फिर भी अगर नहीं समझ में आया तो एक बार वापस घुमा लेना, हो सकता है अपना ध्यान कहीं इधर उधर घूम रहा होगा। चलता है चलता है, कोई टेंशन नहीं। चलो स्टार्ट करते हैं, चलते हैं अगले लॉ के ऊपर। अगला लॉ क्या है, अगला लॉ क्या है, भूल गया मैं तो। अच्छा दूसरा हम लोग पढ़ने वाले थे कम्यूटेटिव लॉ। दूसरा क्या पढ़ने वाले हम लोग, कम्यूटेटिव लॉ। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आ जाओ, तो मैं पे नाम लिख दूं दूसरा। अरे रे रे, थोड़ा सा बीच में से तुम हट जाओ। चलो देखो इधर देखो, दूसरा क्या है, कम्यूटेटिव लॉ। कम्यूटेटिव लॉ ना, what is this commutative law यार, ये कम्यूटेटिव लॉ क्या होता है? देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, मैथ्स की बात करते हैं पहले, पहले मैथ्स की बात करेंगे फिर लॉजिक की बात करेंगे। यार मैथ्स ही तो एक सब्जेक्ट अपने को पसंद है, है ना। चल ठीक है, मैथ्स की बात करेंगे। मैथ्स में क्या होता है, मेरे को एक बात बताओ, अगर मैं ऐसा लिखूँ थ्री प्लस टू, अभी ऊपर किया था, कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं यार, बार बार थ्री थ्री दे के फंस गए होगे तुम लोग। सिक्स प्लस थ्री अगर मैंने ऐसा लिखा तो मुझे बताओ आंसर कितना आएगा? आंसर will be nine.
अच्छा अगर मैं ऐसा लिख दूं थ्री प्लस सिक्स तो आंसर क्या आएगा? आंसर विल बी नाइन। इसका मतलब क्या कि अगर मैं सिक्स में थ्री ऐड कर दूं या मैं थ्री में सिक्स ऐड कर दूं, चाहे मेरे पास तीन रुपये हों कोई लाके छः रुपया दे दे, चाहे मेरे पास छः रुपये कोई लाके तीन रुपया दे दे, फाइनली मेरे पास होने कितने वाले हैं? नौ रुपये ही होने वाले हैं। सिक्स प्लस थ्री भी नाइन होगा, nine plus six, three plus six भी नाइन होगा, दोनों तो सेम ही आने वाला है। तो इसी को अगर मैं लॉजिक में लिखूं तो यार प्लस का मतलब क्या होता है? प्लस का मतलब होता है और, मैंने बताया था प्लस मतलब और होता है। तो अगर मैं ऐसा लिख दूं P और Q, और अगर मैं ऐसा लिख दूं Q और P, तो ये दोनों ही क्या होंगे? सेम होंगे। ये दोनों ही क्या होंगे? सेम। देखो जैसे six plus three, three plus six same है, बीच में प्लस है तो दोनों सेम है। वैसे ही यहाँ पर P और Q, Q और P क्या होता है? सेम होता है। This is called commutative law. इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Commutative law. इसका मतलब अगर कहीं हम लोगों को P और Q दिखा तो मैं उसको चेंज करके Q और P भी लिख सकता हूँ। क्यों लिख सकता हूँ? क्योंकि वो दोनों सेम है, क्योंकि वो दोनों क्या है? सेम है। तो चाहे मैं ये लिखूँ, चाहे मैं ये लिखूँ, कोई फर्क नहीं पड़ता। चाहे मैं थ्री प्लस सिक्स करूँ, चाहे मैं सिक्स प्लस थ्री करूँ, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वैसे चाहे तुम P और Q लिखो, चाहे अगर तुम्हें चाहिए तो Q और P लिख दो, आंसर तो सेम ही रहने वाला है। समझ में आया? This is commutative law. ये क्या है? कम्यूटेटिव लॉ की पोजीशंस को इंटरचेंज कर देना अगर, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। कब? जब बीच में और हो तब। रुको, क्या एंड के केस में ऐसा नहीं होता? देखते हैं ना ज़रा, क्यों टेंशन लेते हो, सब देखेंगे हम लोग। अच्छा एंड मतलब क्या था? मल्टीप्लाई ना। यहाँ पर देखो, अगर मैं ऐसा कर दूँ सिक्स इंटू थ्री तो आंसर कितना आएगा बताओ ज़रा। टेबल आता है, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा सिक्स टू ज़ा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, सिक्स थ्री ज़ा एटीन। चलो ठीक है, सिक्स थ्री ज़ा कितना होता है? एटीन होता है। चलो ठीक है, मतलब मुझे समझ में आ गया, सिक्स थ्री ज़ा एटीन आता है। अगर मैं ऐसा लिखूँ यहाँ पर थ्री इंटू सिक्स, तब बताओ आंसर क्या आएगा? ट्वेंटी फोर, एटीन ही आने वाला है ना। तो मतलब यार सिक्स थ्री ज़ा भी एटीन होता है, थ्री सिक्स ज़ा भी एटीन होता है। इतना तो बचपन में पढ़े थे जब सेकंड स्टैंडर्ड में थे तब, फर्स्ट स्टैंडर्ड में पढ़ लिए होगे क्या पता है ना, मैंने सेकंड में पढ़ा था। तो सिक्स थ्री ज़ा भी एटीन होता है, थ्री सिक्स ज़ा भी एटीन होता है, आंसर तो दोनों में सेम ही आ रहा है ना। तो अच्छा मल्टीप्लाई का मतलब क्या था? एंड। इसका मतलब मैं यहाँ पर चाहे P एंड Q लिखूं, चाहे मैं Q एंड P लिखूं, इन दोनों का आंसर क्या आता है? सेम। मतलब ये दोनों इक्विवेलेंट है, दोनों सेम है। तो अगर मुझे कहीं पे P एंड Q दिखा लिखा हुआ तो मैं Q एंड P लिख सकता हूँ, कहीं पर मुझे Q एंड P दिखा तो मैं P एंड Q लिख सकता हूँ, क्योंकि फ़र्क नहीं पड़ता है कि फ़र्क पैंदा है, दोनों सेम ही है ना। समझ में आया? This is commutative law. ये क्या है अपना कम्यूटेटिव लॉ कि अगर बीच में और रहे तो भी तुम पोजीशंस को चेंज कर सकते हो, बीच में एंड रहे तो भी तुम पोजीशंस को चेंज कर सकते हो, क्योंकि की फर्क पेंदा है, दोनों तो सेम ही है। चलो ठीक है, स्टार्ट करें, अगले लॉ पे चलते हैं। अच्छा अगला लॉ क्या दिया हम लोगों को?
डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, अगला लॉ क्या दिया है? डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। चलो देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। अरे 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 क्या हो रहा है ये? हम्म, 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 हम्म। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ इधर लिख लेते हैं, थर्ड डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। चलो ठीक है, अब डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ क्या होता है यहाँ पर देखो, पहले मैथ्स के रेफरेंस से समझेंगे, फिर we will take the point of view of logic. चलो Mathematical Logic, वो भी तो मैथ्स ही है ना। चलो यहाँ पे देखो मैथ्स की बात करते हैं पहले। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ क्या होता है? अभी मैंने तुम लोगों को ऊपर बोला था, अगर तुमको कहीं ऐसा दिखाई दे एक्स और यहाँ पे बाजू में ब्रैकेट बना हो एक्स प्लस टू, तो तुम इस टाइम पे क्या करोगे? तुम मुझे बोलोगे कि अरे सर इन दोनों के बीच में कोई साइन नहीं, मतलब मल्टीप्लाई है, है ना। हाँ मुझे पता है, मुझे पता है तुम लोग को इतना आता है कि इन दोनों के बीच में कोई साइन नहीं, मतलब मल्टीप्लाई है। और जब ऐसा दिखे ना, एक है, एक कोई टर्म दिया है, फिर मल्टीप्लाई, फिर बड़ा सा ब्रैकेट है, ब्रैकेट के अंदर प्लस या माइनस है, तो तुम उस टाइम पे क्या करते हो, एक बार ये x इससे मल्टीप्लाई होगा, एक बार ये x इस टू से मल्टीप्लाई होगा, तो आंसर वुड बी, आंसर क्या आएगा तुम्हारा, एक्स स्क्वायर, फिर यहाँ पे प्लस है बीच में तो प्लस रहेगा, और फिर ये टू एक्स, ऐसे ही होगा, ऐसे ही होगा ना। इसका मतलब हुआ क्या, अच्छा एक सेकेंड, एक सेकेंड, अच्छा मैं क्या बोल रहा हूँ, एक चीज़ देखो, एक चीज़ देखो ज़रा, इसको ऐसे नहीं लिखने की जगह मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि एक बार ये x x से मल्टीप्लाई हुआ, मतलब x इंटू एक्स, फिर ये प्लस बीच में क्या आया, प्लस आया, तो मैं प्लस लिखता हूँ। एक बार ये x टू से मल्टीप्लाई हुआ, मतलब x इंटू टू। ध्यान से, क्या मैंने कुछ गलत लिखा है? नहीं, मैंने वही चीज़ लिखी जो तुम लिखते हो, वही है ना, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये टू एक्स हो जाएगा। एक बार ये x इस x से मल्टीप्लाई हुआ, फिर बीच में प्लस आया, एक बार ये x टू से मल्टीप्लाई हुआ, है ना। तो अब मैं क्या बोल रहा हूँ, इसी सेम चीज़ को जो तुम मैथ्स में आज तक करते आए हो, अगर मैं लॉजिक में लिखने की कोशिश करूँ तो इस पूरे सेम स्टेटमेंट को ना यहाँ पर उतारते हैं लॉजिक के टर्म्स में। ये जो x है, हम लोग लॉजिक में x तो नहीं लिखते, हम लोग लॉजिक में क्या लिखेंगे, p। अच्छा इधर क्या दिया, मल्टीप्लाई दिया, मल्टीप्लाई को क्या बोलते थे हम लोग लॉजिक में, एंड बोलते थे, तो मैं यहाँ पे लगा दूँ यहाँ पे एंड, फिर हमें ब्रैकेट बना तो मैंने भी ब्रैकेट बना दिया। फिर यहाँ पर देखो x वापस से आ गया यार, तो नहीं हम लोग कुछ और लिख देते, हम लोग क्यू लिख देते, मैं लिख देता हूँ क्यू, अंदर कुछ भी हो सकता है ना, और बीच में प्लस है, प्लस का मतलब क्या होता है अपने लिए, और प्लस का मतलब क्या होता है, और आर, मतलब समझो देखो यहाँ पे एक्स था तो मैंने पी लिखा, फिर मल्टीप्लाई हो रहा था तो मैंने मल्टीप्लाई की जगह एन डाला, फिर ब्रैकेट बना था मैंने ब्रैकेट बना दिया, फिर वहाँ पे क्या लिखा था, कुछ तो दो टर्म्स लिखे थे, मुझे नहीं पता कुछ भी हो सकते हैं, तो मैंने एक को क्यू बोला, एक को आर बोला, बस इतना ध्यान देना, प्लस की जगह पे मैंने क्या डाला, और डाला, प्लस की जगह पे क्या डाल दिया, और डाल दिया। अब मुझे एक बात बताओ, क्या यहाँ पे ऐसा नहीं हो सकता कि ये पी एक बार इस क्यू से मल्टीप्लाई हो जाए जाके, यही P एक बार इस R से मल्टीप्लाई हो जाए, जैसा देखो इधर हो रहा है, इधर क्या हो रहा था, पहले ये x इस x के साथ क्या हो गया, मल्टीप्लाई हो गया। तो ऐसा नहीं हो सकता ये P इस Q के साथ मल्टीप्लाई हो जाए, P और Q multiply मतलब क्या, एंड ना, तो एंड हो जाए, है ना। अच्छा बीच में क्या आया, प्लस आया, प्लस किधर था, जो इधर था साइन, इधर भी तो बीच में कुछ है, क्या है, और है, तो मैं लिख दूँ और, मैं लिख दूँ यहाँ पे और, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यही P एक बार जाके R से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो P and R। कुछ समझ में आया? देखो नहीं समझ में आया तो एक बार वापस से, ये तो बहुत अंदर पड़ जा रहा है, इसको लेते हैं एक ही बार में रफ करते हैं। देखो यहाँ पर थोड़ा सा इधर लिखता हूँ मैं, मैंने क्या बोला, P दिया है, बीच में एंड दिया है, अंदर क्या दिया है, Q और R। इस, इस एंड का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई, इस और का मतलब क्या है, प्लस हो रहा है। तो ये P एक बार Q से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो P Q से मल्टीप्लाई होगा, तो P and Q, and का ही मतलब मल्टीप्लाई होता है ना। फिर बीच में प्लस दिया है तो बीच में प्लस आएगा, प्लस यानी और आएगा। फिर यही P जाके R से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो P and R। यार सेम चीज़ जो उधर हो रही थी, ये X बीच में मल्टीप्लाई दिया था, यहाँ पे प्लस दिया था, यहाँ पे एंड, यहाँ पे और। ये X एक बार इससे मल्टीप्लाई हुआ प्लस, ये X एक बार इससे मल्टीप्लाई हो गया, ये P एक बार Q से मल्टीप्लाई हो गया, बीच में प्लस प्लस यानी और, यही P एक बार R से मल्टीप्लाई हो गया, मल्टीप्लाई यानी एंड। समझ में आया? इतना सेम वही चीज़ है। मतलब अकॉर्डिंग टू डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, अगर बाहर तुमको एंड दिखे, अंदर तुमको और दिखे, तो तुम क्या करोगे, एक बार P and Q लिखोगे, फिर और डाल के एक बार P and R लिखोगे। समझ में आया? This is distributive law. ये कौन सा लॉ है? डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है। अच्छा, इसको एक और तरीके से भी लिखा जा सकता है, एक और तरीके से भी देखा जा सकता है। सबके दो दो स्टेटमेंट थे ना बच्चा, तो सबके दो दो स्टेटमेंट पढ़ना अपने को, एक पढ़ चुके, अब इसका भी पढ़ के देखते हैं। तो इसको ऐसा भी लिखा जा सकता है। अब देखो हम लोगों ने एक क्या पढ़ा, अगर बाहर एंड है अंदर और है, तो एक बार P and Q के साथ जाएगा, फिर बीच में और आएगा, फिर एक बार P and R के साथ जाएगा, P and Q, P and R, बीच में इनका और लग गया। तो इसको ऐसा भी तो लिखा जा सकता है। कैसा लिखा जा सकता है? अगर यहाँ पर P रहा, यहाँ पर और रहा और अंदर एंड रहा, यहाँ पर P है, सेम सेम सेम, एंड की जगह और है और की जगह पे एंड है, तो मैं इसको ऐसा भी, एक बार P और Q के साथ जाएगा, एक बार P और R के साथ जाएगा, और बीच में क्या आ जाएगा, एंड, बीच में क्या आ जाएगा, एंड। एक बार P और Q, फिर बीच में एंड, एक बार P और R। समझ में आया? ऐसा भी तो लिखा जा सकता है। सेम वही स्टेटमेंट है, जहाँ जहाँ एंड था वहाँ वहाँ और है, जहाँ जहाँ और है वहाँ वहाँ पे एंड है। तो this is called the distributive law. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, distributive law. And always remember, distributive law कब यूज होता है मालूम है? जब ऐसा कुछ तुमको दिखाई दे, बाहर एंड है अंदर और है, वरना डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ नहीं यूज होगा। बाहर और है और अंदर एंड है, मतलब ये दोनों साइन अपोजिट होना चाहिए, तब वो डिस्ट्रीब्यूट होगा। जब डिस्ट्रीब्यूट होगा तो ये वाला टर्म एक बार क्यू के साथ जाता है, ये वाला टर्म एक बार आर के साथ, बीच में और आता है। ये वाला टर्म एक बार क्यू के साथ जाएगा, यही एक बार और के साथ जाएगा, बीच में एंड आएगा। समझ में आया? आसान है एकदम। This is called distributive law. चलते हैं अपने अगले लॉ की तरफ। नेक्स्ट लॉ क्या दिया है हम लोगों को, देखते हैं। अब देखो जो तीन लॉ मैंने तुम लोगों को बोले थे ना कि अपने को स्टार्टिंग में ये तीन लॉ पढ़ने हैं, एसोसिएटिव लॉ पढ़ना है, कम्यूटेटिव लॉ पढ़ना और डिस्ट्रीब्यूटिव, ये तीनों तो पढ़ के हो गया, ये तीनों तो खत्म हो गया। अब कौन से लॉ पढ़ेंगे और अब जो लॉ पढ़ेंगे वो क्या इन तीनों से अलग है? तो अब ज़रा ध्यान से देखना, अब हम लोग जो लॉ पढ़ेंगे उनको हम लोग मैथ से कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि these law are specifically for logic. ये ऐसे लॉ हैं जो मैथ्स के अंदर नहीं हैं, ये स्पेसिफिकली किस पे काम करते हैं? लॉजिक पे काम करते हैं। तो यहाँ पर हम लोग अभी जो भी लॉ पढ़ेंगे वहाँ पर कोई भी मैथ्स का रेफरेंस नहीं लेंगे, क्योंकि वहाँ पे मैथ्स आता ही नहीं है, मैथ्स एकदम अलग हो जाता है वहाँ पर। लॉजिक की खुद की भी तो कुछ एक यूनिकनेस होगी ना, ये सारी यूनिक लॉ है जो सिर्फ लॉजिक में काम करते हैं। लेकिन हाँ, हार्ड नहीं है, ये भी है आसान, अगर समझने जाओगे ना तो बहुत आसान है। अगर हम लोगों ने लॉजिक आज तक अच्छे से पढ़ा है ना 1.8 तक, तो 1.9 भी अपने को समझ में आएगा, बहुत अच्छे से समझ में आएगा। स्टार्ट करते हैं एक एक करके। तो पहले कौन सा करेंगे? आइडेम्पोटेंट लॉ। पहले कौन सा, अब लाइन से करते हैं, ऊपर से जो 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 बचा हुआ है लाइन से करते चलते हैं, आइडेम्पोटेंट लॉ। चलो, so let us come towards our fourth law, that is idempotent law. अपना चौथा लॉ कौन सा है? Idempotent law. What is this idempotent law यार? देखो नाम में पता चलता है। यहाँ पे क्या लिखा है? आइडेम्पोटेंट लॉ। स्टार्ट कहाँ से हो रहा है? आईडी से। आईडी मतलब क्या होता है? आइडेंटिकल। आईडी मतलब क्या होता है? आइडेंटिकल। और आइडेंटिकल का मतलब क्या होता है? सेम। आइडेंटिकल का मतलब क्या होता है? सेम। देखो ऐसे याद रख लेना, आइडेम्पोटेंट लॉ यहाँ पे स्टार्ट कहाँ से हो रहा है? आईडी से। और आईडी यानी आइडेंटिकल। आइडेंटिकल मतलब क्या होता है? जब दो चीजें एकदम सेम दिखे ना तो उनको बोलते हैं आइडेंटिकल। उनको क्या बोलते हैं? आइडेंटिकल ट्विंस। सुना है तुमने? दो ट्विंस होते हैं, दो जुड़वा बच्चे एकदम सेम दिखाई देते हैं, आइडेंटिकल ट्विंस यानी सेम दिखने वाले ट्विंस। तो आइडेम्पोटेंट में आईडी यानी आइडेंटिकल, आइडेंटिकल मतलब सेम, मतलब ये कुछ तो सेम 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 बात कर रहा है। क्या सेम सेम? सेम सेम नहीं, सेम सेम बात कर रहा है। क्या सेम सेम बात कर रहा है? उसने बोला कि अगर मान लो तुम्हारे पास दो स्टेटमेंट और दोनों पी है, तुम्हारे पास दो स्टेटमेंट और दोनों पी है, तो उस टाइम पे क्या होगा? उस टाइम पे क्या होगा? तो उसने पता है अपने को क्या बोला? उसने अपने को बोला कि अगर दोनों स्टेटमेंट पी है बीच में और लगा हुआ है तो आंसर आएगा पी। आंसर क्या आएगा? पी। दो पी है ना और बीच में और लगा दिया तो आंसर में सिंगल पी आएगा। आंसर में कितना पी आएगा? Single P. P P P P P P, आसान है ना एकदम, है ना, पी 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 पी। अच्छा, अगर दो पी लगे हुए हैं और बीच में और नहीं, बीच में एंड they रखा है, तब क्या करेंगे? तभी भी आंसर पी आएगा, तभी भी आंसर क्या आएगा? पी आएगा। तो what is idempotent law? P P P P P P P. समझ में आया? This is idempotent law. <laughs> मतलब देखो दो पी दिया है, बीच में और लगा है तो भी पी आ जाएगा आंसर, दो पी दिया है बीच में एंड लगा है तो भी पी आ जाएगा आंसर, सिंगल पी आएगा। डबल पी दिया रहेगा तो आंसर में सिंगल पी आएगा। अब पी ही नहीं यार, कुछ भी क्यू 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 दिया, अगर क्यू क्यू दिया रहेगा तो भी आंसर क्यू आएगा, क्यू क्यू दिया रहेगा एंड दे रखा रहेगा तो भी आंसर क्यू आएगा। आइडेम्पोटेंट लॉ मतलब दो सिमिलर या फिर बोलो दो सेम स्टेटमेंट का जब एंड करते हैं, कंजंक्शन करते हैं या फिर डिसजंक्शन करते हैं तो आंसर में भी वही आ जाता है। अच्छा एक चीज़ ये समझ तो गया अपने को, पर इसके पीछे रीज़न क्या है? वैसे रीज़न जानना हमारे लिए ज़रूरी तो नहीं है, मतलब अगर क्वेश्चन सॉल्व करना है तो ये लॉ जानना भी बहुत है, लेकिन रीज़न जानना मुझे लगता है ऐसा ज़रूरी होगा क्योंकि यार पढ़ाई कर रहे हैं यार, मजाक थोड़ी कर रहे हैं, रीज़न जान लेते हैं। What is the reason behind this? Reason को समझने की कोशिश करते हैं। मुझे एक बात बताओ, अगर एक मैंने वैल्यू ले ली, एक कोई स्टेटमेंट लिया जिसकी ट्रूथ वैल्यू क्या है? टी। ट्रूथ वैल्यू क्या है? टी है। मैंने मान लो मान लो पी है, पी पी, अब पी की ट्रूथ वैल्यू क्या है? टी है, और मैंने पी एंड पी किया तो ये ट्रू था तो एंड में भी ट्रू आएगा। अब मेरे को होता ट्रू एंड ट्रू, बीच में एंड लगा हुआ है, एंड का टेबल याद है ना, एंड के टेबल में क्या होता था? दोनों ट्रू होते हैं तो ट्रू आता है, एक भी फॉल्स निकल गया तो फॉल्स आता है। तो यहाँ पे तो दोनों ट्रू है तो आंसर क्या आएगा? ट्रू आएगा। अच्छा अगर गलती से पी फॉल्स होता तो फॉल्स एंड यहाँ पे भी फॉल्स आता। अब मुझे एक बात बताओ यार, एंड के टेबल में जब दोनों फॉल्स होते तो आंसर क्या आता है? आंसर फॉल्स आता है। आंसर क्या आता है? फॉल्स आता है, है ना। इसका मतलब क्या कि अगर पी ट्रू है दूसरा वाला भी ट्रू होगा, आंसर भी ट्रू होगा। अगर पी फॉल्स है तो दूसरा वाला भी फॉल्स होगा, आंसर भी फॉल्स आएगा। सीधे सीधे बोलूँ तो पी जब पी के साथ जाएगा तो आंसर में पी आएगा। समझ में आया? ट्रू ट्रू डाला तो ट्रू आएगा, फॉल्स फॉल्स डाला तो फॉल्स आएगा, तो पी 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 आएगा ना, सीधी सी बात है। ऐसे और के केस में भी अगर मैं देखूँ ना तो पी और पी की बात करते हैं, अगर दोनों ट्रू दिए तो ट्रू और ट्रू क्या होता है? ट्रू का केस क्या होता है? एक भी ट्रू निकला तो ट्रू, दोनों फॉल्स रहेंगे तो फॉल्स, तो फिर दोनों ट्रू आंसर ट्रू आएगा। अगर फॉल्स डाल दिया तो फॉल्स और फॉल्स आएगा, दोनों फॉल्स हो गए आंसर फॉल्स आएगा। और के केस के हिसाब से, और का ट्रूथ टेबल के हिसाब से तो true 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 आ रहा है, फॉल्स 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 आ रहा है, T T T F F F आ रहा है, तो पी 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 आएगा ना, सीधी सी बात है। इसका मतलब क्या कि पी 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 होता है, एंड हो चाहे और हो। This is called idempotent law. इसको हम लोग क्या बोलते हैं? आइडेम्पोटेंट लॉ। समझ में आया? अगर मैं गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ तो तुम लोग सही से कर लेना, वैसे तो आइडेम्पोटेंट यार इतना भी तो गलत नहीं प्रोनाउंस करता मैं। चल ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अगला कौन सा लॉ है? आइडेम्पोटेंट हो गया अपना, देखो डन करते चलते, ये अपना डन है, नहीं अच्छे पेन से डन करेंगे, अच्छा सा कलर निकालते हैं इधर से, क्या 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 क्या, ये अच्छा लग रहा है, चलो ये डन, ये भी डन, ये भी डन, ये भी डन, मज़ा आ गया, चार लॉ डन हो गए। आगे बढ़ते हैं, आगे आगे कौन सा? आइडेंटिटी लॉ। अगला लॉ कौन सा है? आइडेंटिटी लॉ। तो चलो लिखते हैं वहां पे चल के आइडेंटिटी लॉ। अपना नेक्स्ट लॉ इज पांचवा, अरे रे रे नहीं, तुम यहाँ पे नहीं चाहिए मुझे। अपना पांचवा लॉ इज आइडेंटिटी लॉ। कौन सा लॉ? आइडेंटिटी लॉ ना, what is this identity law यार? आइडेम्पोटेंट आइडेंटिटी, सब आईडी आईडी भरे हैं क्या? नहीं नहीं, बताता हूँ, बताता हूँ। क्या फर्क है मालूम है? जब हम लोग बात करते हैं आइडेंटिटी लॉ की, किसकी बात करते हैं? आइडेंटिटी लॉ की, तो उस टाइम पे हम लोग बात कर रहे होते हैं टॉटोलॉजी और कॉन्ट्राडिक्शन की। किसकी बात कर रहे होते हैं? टॉटोलॉजी और कॉन्ट्राडिक्शन की। टॉटोलॉजी और कॉन्ट्राडिक्शन की बात करेंगे ना। व्हाट इज, क्या बात करेंगे यार टॉटोलॉजी और कॉन्ट्राडिक्शन का? चलते सीधा टेबल में देखते हैं, टेबल में दिखाता हूँ तुम लोगों को। देखो क्या दिया है, ये जो सी दिखाई दे रहा है तुमको, ये जो सी है, सी, ये सी का मतलब क्या है? कॉन्ट्राडिक्शन। अच्छा यहाँ पे देखो, यहाँ पे ऐसा स्मॉल टी दिखाई दे रहा है, स्मॉल टी का मतलब क्या है? टॉटोलॉजी। मैंने तुमको बताया था कि कैपिटल टी यानी ट्रू होता है, कैपिटल एफ यानी फॉल्स होता है, स्मॉल टी टॉटोलॉजी के लिए यूज होता है, स्मॉल सी कॉन्ट्राडिक्शन के लिए यूज होता है। तो यहाँ पर देखो मुझे ऊपर क्या दिख रहा है कि पी को कॉन्ट्राडिक्शन के साथ और किया है, यहाँ पर क्या किया, पी को टॉटोलॉजी के साथ और किया है, है ना। ऐसे तुम लोग उस साइड में भी देखोगे तो पी को कॉन्ट्राडिक्शन के साथ एंड किया है, टॉटोलॉजी के साथ एंड किया है। मतलब इस बार हम लोग पी को किसके साथ रखेंगे, एक बार टॉटोलॉजी के साथ, एक बार कॉन्ट्राडिक्शन के साथ, एक बार उन दोनों का और करेंगे, एक बार उन दोनों का एंड करेंगे। ध्यान से सुनना, मैं पी लूंगा, मैं पी लूंगा मतलब पी नहीं लूंगा, यहाँ से पी ए पी लूंगा। चलो देखो ये पी पी, ये भी पी पी, चलो ठीक है, है ना। एक बार क्या करता हूँ मालूम है, इसका ना एक बार एंड कर देता हूँ टॉटोलॉजी के साथ, एक बार एंड कर देता हूँ कॉन्ट्राडिक्शन के साथ, एक बार और कर देता हूँ टॉटोलॉजी के साथ, एक बार और कर देता हूँ कॉन्ट्राडिक्शन के साथ, और चारों ही केसेस में हम खुद निकालेंगे कि आंसर क्या आएगा। वी विल नॉट सी कि पीछे क्या दिया है, हम लोग खुद से आंसर निकालने की कोशिश करेंगे। कैसे निकालेंगे? खुद से निकाल लेंगे, टेंशन मत लो। यहाँ पर देखो, पहले देखो पी एंड टी दे रखा है। अच्छा टी का मतलब क्या होता है? देखो एंड टी मतलब क्या होता है? टॉटोलॉजी में सारे आंसर ट्रू होते हैं। टॉटोलॉजी में क्या होते हैं सारे आंसर, देखो वहाँ पे एंड लिखा है, एंड लिखा है, फिर आगे टॉटोलॉजी। टॉटोलॉजी में सारे आंसर क्या होते हैं, ट्रू होते हैं, इतना तो मुझे समझ गया। और यहाँ पर जो पी है ये मुझे पता नहीं यार, पी मतलब एक स्टेटमेंट होगा, वो स्टेटमेंट ट्रू भी हो सकता है, वो स्टेटमेंट फॉल्स भी हो सकता है। देखो मुझे पता है कि जो टॉटोलॉजी है ना ये हमेशा ट्रू ही होता है, हमने पढ़ा है। लेकिन जो पी है, पी एक स्टेटमेंट है, वो स्टेटमेंट ट्रू भी हो सकता है, वो स्टेटमेंट फॉल्स भी हो सकता है। अगर मैं बोलूँ कि I am handsome, statement true है, है ना। अगर मैं बोलूँ कि I am not handsome, statement false है, ट्रू भी हो सकता है, फॉल्स भी हो सकता है। तो उस केस में क्या करेंगे, ट्रू लिखूँ कि फॉल्स लिखूँ, दोनों लिख के देखते हैं। एक बार इधर ट्रू लिखता हूँ, अगर प्री ट्रू होता तो आंसर ट्रू एंड ट्रू क्या आ जाता, ट्रू आ जाता। एंड के केस में दोनों ट्रू हो तो आंसर ट्रू आता है। अच्छा यही केस अगर होता टॉटोलॉजी वाला और यहाँ पे पी की वैल्यू गलती से फॉल्स निकल जाती तो आंसर क्या आता, आंसर आता फॉल्स, क्योंकि एंड के केस में एक भी फॉल्स रहा तो आंसर फॉल्स आता है। तो मैंने देखा यार यहाँ पे एक, एक तो कंफर्म है, एंड लिखा कंफर्म है, टॉटोलॉजी का टी कंफर्म है, ये पी कंफर्म नहीं है, पी पी डोलता रहता है, कभी ट्रू कभी फॉल्स होता है। ट्रू करेंगे तो आंसर ट्रू आ जाएगा, फॉल्स करेंगे तो आंसर फॉल्स आ जाएगा। तो एक चीज़ मैंने देखी यार, इसका तो कुछ इज्जत ही नहीं है, ये इधर भी ट्रू था इधर भी ट्रू था, पर जो आंसर है किस पे डिपेंड कर रहा है, इस पे। ये ट्रू आया तो आंसर भी ट्रू आया, ये फॉल्स आया तो आंसर भी फॉल्स आया। मतलब आंसर सिर्फ किस पे डिपेंड किया था, पी के ऊपर। इसका मतलब answer is P, answer is P. Why answer is P? जब मैंने टी डाला तो टी आया, एफ डाला तो एफ आया, मतलब आंसर में तो पी ही दिखाई दे रहा है ना, तो मैं आंसर में लिखूंगा पी। मतलब अगर कभी भी, याद रखना इस रूल को याद कर लो, अगर कभी भी तुमने पी को एंड किया, कंजंक्शन किया टॉटोलॉजी के साथ, तो आंसर में पी ही आता है, क्योंकि ये हमेशा ट्रू रहने वाला है। तो जो फाइनल आंसर आएगा वो इस पे डिपेंड नहीं करेगा, वो डिपेंड करेगा इस पे। अगर ये ट्रू निकल गया तो ट्रू, ये निकल गया तो फॉल्स, ये फॉल्स निकल गया तो फॉल्स, तो पी पे डिपेंड करता है, तो आंसर इज पी. इतना समझ में आया? अच्छा अभी तीन तीन बाकी है यार, अभी खत्म नहीं हुआ, खुश मत हो जाओ इतने, ठीक है। चलो अगला वाला करते हैं। अरे अरे मिट जा मिट जा, हाँ यहाँ पे देखो ये करते ये करते P and C. Now this is what and C, and C, and C का मतलब क्या होता है, फॉल्स, मुझे पता है। सी का मतलब क्या होता है, फॉल्स होता है, क्योंकि कॉन्ट्राडिक्शन कब आता है, जब सारे आंसर फॉल्स होते हैं। मुझे पता है सी में आंसर कंफर्म फॉल्स ही आएगा। लेकिन ये जो पी लिखा, मैंने बोला नहीं यार पी तो डोलता रहता है, कभी ट्रू आता है कभी फॉल्स आता है, है ना। तो एक बार इसका आंसर ट्रू भी आ सकता है, एंड फॉल्स तो कंफर्म है, एक बार आंसर इसका फॉल्स भी आ सकता है। तो जब इसका आंसर ट्रू आएगा तो ट्रू एंड फॉल्स, यार हम लोग ने एंड के केस में पढ़ा है, दोनों ट्रू होता है तो ट्रू, एक भी फॉल्स हो गया तो आंसर फॉल्स आएगा। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा, क्योंकि एक फॉल्स निकल रहा है। अच्छा फॉल्स एंड फॉल्स, हमने फॉल्स में पढ़ा है यार एंड के टेबल में, एंड के टेबल में दोनों ट्रू रहेगा तो ट्रू, एक भी फॉल्स रहा तो फॉल्स, दोनों फॉल्स रहा तो भी फॉल्स, ये दोनों फॉल्स है तो आंसर क्या आ रहा है, फॉल्स। इस बार हम लोगों ने क्या देखा, इस बार हम लोगों ने देखा कि अरे ट्रू आया तो भी वो फॉल्स आया, फॉल्स आया तो भी फॉल्स। इस बार आंसर इस पे डिपेंड कर रहा था, फॉल्स का फॉल्स, फॉल्स का फॉल्स, मतलब इस बार पूरा का पूरा आंसर डिपेंड करता है इस कॉन्ट्राडिक्शन पे। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सी, आंसर में क्या लिखेंगे सी, क्योंकि आंसर में अहमियत किसकी थी, इसकी थी। ये दोनों में फॉल्स था तो आंसर भी दोनों में फॉल्स आया। ये पी वाला ट्रू आया फॉल्स आया मतलब नहीं आंसर फॉल्स आएगा, आंसर कॉन्ट्राडिक्शन पे डिपेंड करेगा, तो आंसर इज कॉन्ट्राडिक्शन। समझ में आया? तो यार ना कभी भी तुमको कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम अगर तुमको ऐसा दिखाई दे पी उसके एंड में टी लिखा है तो तुम आंसर में पी लिखोगे, क्योंकि टी की इज्जत नहीं है। अच्छा पी, अच्छा एंड के केस में इज्जत नहीं है, इसका मतलब कहीं नहीं इज्जत होती, ऐसा नहीं होता है। एंड के केस में टी की इज्जत नहीं होती, और यहाँ पे एंड के केस में अगर सी रहेगा तो पी की इज्जत नहीं होती, सी की इज्जत होती है तो सी लिखते हैं। समझ में आया? चलो ठीक है, यहाँ पर देखो ये वाला करते हैं, क्या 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 करेंगे यहाँ पर, और के केसेस दिए सॉल्व करते हैं। हम्म, यहाँ पर देखो, यहाँ पे कहते हैं और टी, और टी, टी मतलब क्या, टू होता है यार, टू टू और टी आर टी। चल ठीक है, और टी लिख दिया मैंने, और लिखा यहाँ पे टी, टी यानी टॉटोलॉजी, यार टॉटोलॉजी में सारे ट्रू होते हैं। अब इसकी बात करते हैं पी, मुझे पता है यार पी का कोई ट्रूथ वैल्यू कंफर्म नहीं है, वो ट्रू भी हो सकता है वो फॉल्स भी हो सकता है। तो एक बार मैं क्या करता हूँ, एक बार उसको ट्रू ले लेता हूँ, एक बार मैं उसको फॉल्स ले लेता हूँ। अच्छा मुझे एक बात बताओ यार, और के केस में क्या होता है, और वाले टेबल में क्या होता है कि दोनों फॉल्स हैं तो आंसर फॉल्स आएगा, एक भी ट्रू निकल गया तो आंसर ट्रू आता है, दोनों फॉल्स है तो फॉल्स, एक भी ट्रू निकला तो आंसर ट्रू आएगा। तो यहाँ पर तो दोनों ट्रू हैं, आंसर ट्रू आएगा, यहाँ पर एक ट्रू निकल गया तो आंसर ट्रू आएगा। मैंने देखा यार इसकी कुछ इज्जत ही नहीं है, ये ट्रू रहा है फॉल्स रहा, आंसर ट्रू ही आने वाला। आंसर डिपेंड कर रहा है इस वाले पार्ट पे, ये वाला पार्ट किसका है, टॉटोलॉजी का, तो answer is tautology, answer is tautology. क्यों आंसर टॉटोलॉजी? क्योंकि आंसर सिर्फ इस पर डिपेंड कर रहा है, इसकी कोई इज्जत नहीं है यहाँ पे। अच्छा अगर मैं बात करूंगा पी और सी की, अगर मैं बात करूंगा पी और सी की, तो यार मैं देखो सी की जगह पे यार फॉल्स ही आएगा हर बार, सी यानी कॉन्ट्राडिक्शन, कॉन्ट्राडिक्शन हमेशा फॉल्स ही होता है। और मैं बोल रहा हूँ पी, पी एक बार ट्रू भी आ सकता है, कभी फॉल्स भी आ सकता है। तो अगर मैं देखूँ और के केस में मैंने क्या बोला था, दोनों फॉल्स रहेंगे तो आंसर फॉल्स होता है, एक भी ट्रू निकल गया तो ट्रू, यहाँ पर तो एक ट्रू निकल गया तो आंसर ट्रू है, यहाँ पर दोनों फॉल्स है तो आंसर फॉल्स है। इस बार मैंने क्या देखा, इस बार मैंने देखा कि यार ये ट्रू आया ना तो ट्रू आ गया, ये फॉल्स आया ना तो फॉल्स आ गया, इसकी कोई इज्जत ही नहीं थी। तो इस बार इज्जत किसकी है, इस बार इज्जत पी की है, तो यहाँ पे आंसर में क्या आएगा, पी आएगा। यहाँ पे आंसर में क्या आएगा, पी आएगा। मतलब सीधे सीधे मैं तुम लोगों को एक बात बताऊँ, देखो एंड के केस में टी की इज्जत नहीं होती, सी की होती है, और के केस में सी की इज्जत नहीं होती, पी की होती है, टी की होती है। तो यहाँ पर अगर टी दिखाना तो हटा देना, सीधे पी लिख देना, सी दिखा तो पी को हटा देना, सी लिख देना। यहाँ पर अगर टी दिखाना तो पी को हटा देना, टी लिख देना। यहाँ पर अगर सी दिखा तो सी को हटा देना, पी लिख देना। समझ में आया? This is called identity law. इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आइडेंटिटी लॉ। इतना समझ में आया? चलो ठीक है, चलते हैं आगे के लॉ पढ़ते हैं हम लोग। तो अपना अभी कौन सा लॉ हो गया, अपना अभी आइडेंटिटी लॉ तो खत्म हो गया, means this is also done.
अब बचे अपने ये कुछ लॉ फटाफट फटाफट। अब देखो, अब जितने लॉ है ना बहुत आसान आसान है, तुरंत तुरंत खत्म हो जाएंगे, छोटे मोटे लॉ है। अगले लॉ पे चलते हैं। अगला लॉ कौन सा है? Complement law. अगला लॉ कौन सा है? Complement law. पहले यहीं पे कॉम्प्लीमेंट का मतलब समझ लेते हैं, फिर चलते अपने पेज पे सॉल्व करेंगे। कॉम्प्लीमेंट का मतलब समझते हो क्या होता है? Complement means negation. Complement means negation. Negation का लॉ पढ़ना है। क्या निगेशन का लॉ पढ़ना है? देखो पी लिया, पी के साथ निगेशन पी ले लिया। यहाँ पर देखो पी लिया, पी के साथ निगेशन पी ले लिया। समझ में आया? कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है कि जो स्टेटमेंट ले रहे हो उसके साथ उसी का निगेशन ले लो, दिस इज कॉम्प्लीमेंट. समझ में आया? अगर नहीं समझ पा रहे हो ना तो चलते हैं अगले पे, स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा समझ जाओगे तुम लोग थोड़ा। चलो इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो। अपना ये कौन से नंबर का लॉ है? हम लोगों ने अभी कौन सा लॉ पढ़ा था? पांचवा पढ़ा था। हाँ, तो हम लोग चलो सिक्स लॉ स्टार्ट करते हैं। Let us start our sixth law, that is complement law. कौन सा law? Complement law. No what is this complement law यार? मैंने क्या बोला? कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है? निगेशन। कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है? निगेशन। इसका मतलब मैं पी लूँगा तो पी के साथ निगेशन पी लूँगा, मैं अगर पी लूँगा तो पी के साथ निगेशन पी लूँगा। अब बीच में तो कुछ भी हो सकता है, it can be anything, it can be and also, it can be और ऑल्सो। वहाँ पे एंड भी आ सकता है, यानी कंजंक्शन भी आ सकता है, वहाँ पे और भी आ सकता है, यानी डिसजंक्शन भी आ सकता है। समझ में आया? तो अब हम लोगों को करना है क्या, अपने को निकालना है कि अगर मैं पी को निगेशन पी के साथ एंड कर दूं, मैं पी और निगेशन पी लूँ, उन दोनों में बीच में एंड लिख दूँ तो आंसर क्या आता है? अगर मैं पी लूँ, निगेशन पी लूँ, दोनों के बीच में और लिख दूँ तो आंसर क्या आता है? यार वेरी इजी, थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं, खुद सॉल्व करते हैं, अपने आप आंसर निकलेगा। यहाँ पे मैं क्या बोल रहा हूँ, मैंने क्या लिया, पी लिया एंड करके निगेशन पी लिया, खत्म। यार पी कोई एक स्टेटमेंट होगा, पी मतलब एक स्टेटमेंट होगा, वो स्टेटमेंट ट्रू भी हो सकता है, वो स्टेटमेंट फॉल्स भी हो सकता है। हम लोगों को पता है एक स्टेटमेंट ट्रू भी हो सकता है, फॉल्स भी हो सकता है। और मुझे पी पता ही नहीं कौन सा स्टेटमेंट है, it may be true also, it may be false also, क्योंकि अभी तक मुझे पता ही नहीं क्या है। तो इन केस मान लो पी अगर ट्रू निकल जाए, पी क्या निकल जाए, ट्रू, तो ये कैसे सॉल्व होगा फिर? पी यानी देखो, पी यानी ट्रू रहेगा तो ट्रू आएगा, and negation P, negation P तो ट्रू है तो ट्रू रहेगा। मैं क्या बोल रहा हूँ, ट्रू एंड निगेशन ट्रू का मतलब क्या होता है, फॉल्स। मैंने बताया निगेशन ट्रू यानी ट्रू का उल्टा फॉल्स होता है। अब मुझे एक बात बताया यार, बीच में एंड एंड के केस में दोनों ट्रू होता है तो ट्रू, एक भी फॉल्स आ गया तो आंसर इज फॉल्स. तो यहाँ पे ट्रू एंड फॉल्स आंसर में क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। आंसर में क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। ये चीज़ समझ में आई अपने को। अब देखो यहाँ पे हुआ क्या, जब अब अब एक मिनट, एक मिनट रुको रुको, पहले इसको बाद में देखेंगे हुआ क्या। पहले देखो पी क्या ट्रूथ वैल्यू यार फॉल्स भी तो हो सकता है, तो अगर मैं फॉल्स लेके सॉल्व करूँ तो ये पी की जगह क्या आएगा, फॉल्स आएगा, एंड निगेशन पी यानी निगेशन फॉल्स, तो ये फॉल्स रहेगा, एंड निगेशन पी क्या होता है, निगेशन एफ क्या होता है, ट्रू होता है, बीच में एंड है, एक फॉल्स निकल गया तो आंसर क्या आने वाला, फॉल्स आने वाला। तो हम लोगों ने देखा यार पी चाहे ट्रू रहे, पी चाहे फॉल्स रहे, फाइनल आंसर तो फॉल्स ही आएगा बच्चा। पी चाहे ट्रू रहे, पी चाहे फॉल्स रहे, अगर उसको उसी के निगेशन के साथ तुम एंड करोगे तो आंसर हमेशा क्या आएगा, फॉल्स आएगा। बेसिक सा कॉमन सेंस है, according to principle of common sense. अगर ये ट्रू निकला तो ये फॉल्स हो जाएगा निगेशन होने पे, और एक फॉल्स आ गया एंड करोगे तो आंसर फॉल्स आएगा। अगर ये फॉल्स निकला, ये ट्रू हो गया तो भी फायदा क्या है, एक तो फॉल्स है, एंड के केस में फॉल्स ही आने वाला है, आंसर कुछ भी करो आंसर फॉल्स ही आएगा। तो simply P and negation P is F. F का मतलब क्या होता है, फॉल्स। समझ में आया? अच्छा यहाँ पर देखो, इस वाले को सॉल्व करें, और के केस में क्या होता है, सॉल्व करने की ज़रूरत है क्या वैसे? देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर ये ट्रू डालोगे तो ये फॉल्स हो जाएगा, निगेशन भी फॉल्स हो जाएगा, पर एक ट्रू है और, और के केस में क्या होता है, एक भी ट्रू रहेगा तो आंसर ट्रू आता है। तो अगर इसको ट्रू डाला ये फॉल्स हो गया तो मतलब क्या है, ये तो ट्रू है ना, आंसर ट्रू आने वाला है। और अगर इसको फॉल्स डाला तो वो ट्रू हो जाएगा, और एक भी ट्रू निकला तो आंसर ट्रू आएगा। तो यहाँ पे करके देखते हैं, पी और निगेशन पी ना, अगर मैं पी की जगह पे ट्रू डालूँ तो ट्रू और निगेशन ट्रू, ट्रू और निगेशन ट्रू क्या होता है, फॉल्स होता है। तो ट्रू और फॉल्स क्या हो जाएगा, ट्रू ही आएगा, क्योंकि एक ट्रू निकल गया और के केस में एक भी ट्रू तो आंसर ट्रू आता है। फिर अगर मैं इसकी जगह फॉल्स ले लेता तो ये फॉल्स रहता और यहाँ पे निगेशन फॉल्स क्या आ जाता, निगेशन फॉल्स आता, निगेशन फॉल्स ट्रू हो जाता, एक ट्रू निकला तो आंसर ट्रू, मतलब दोनों ही केसेस में आंसर ट्रू आने वाला, तो आंसर इज ट्रू। सीधे सीधे बोलूं, अगर तुमने किसी स्टेटमेंट को उसी के निगेशन के साथ कंजंक्शन कर दिया तो answer is always false, answer is always false. किसी स्टेटमेंट को तुमने उसी के निगेशन के साथ डिसजंक्शन कर दिया तो आंसर इज ऑलवेज ट्रू, तब आंसर हमेशा क्या आता है, ट्रू आता है। समझ में आया? यहाँ पे हमेशा फॉल्स आएगा, यहाँ पे हमेशा ट्रू आएगा। अब देखो तुम्हारी बुक में अगर हम लोग देखें, this page is taken from your book, ये मैंने नहीं बनाया है, ये तुम्हारी बुक में Maharashtra Board ने दिया है। तो अगर Maharashtra Board के हिसाब से देखें तो उसने क्या लिखा यहाँ पर, और के केस में आंसर इज टी, अच्छा यहाँ पर एंड के केस में आंसर इज सी। अच्छा उसने एक चीज़ अलग यूज़ की है, उसने क्या किया मालूम है, हम लोग ने जहाँ पर फॉल्स लिखा ना, उसने वहाँ पर क्या लिखा है, सी लिखा है। ना what is C, contradiction. Contradiction मतलब सारे आंसर क्या आते हैं, फॉल्स आते हैं, सारे आंसर फॉल्स आ रहे हैं ना, इसलिए सी लिखा है, कॉन्ट्राडिक्शन चलता है। देखो मैंने फॉल्स लिखा था, फॉल्स भी वही होता है, कॉन्ट्राडिक्शन भी वही होता है, सी। हाँ अच्छा यहाँ पर आंसर टी, टी यानी क्या होता है, टॉटोलॉजी। समझ में आया? तो अगर एंड रहेगा तो आंसर इज ऑलवेज कॉन्ट्राडिक्शन, और रहेगा तो answer is always tautology. This is what your complement law is, this is your complement law. समझ में आया? This is complement law. चलते हैं अगले लॉ की तरफ। अब देखो बहुत आसान आसान लॉ है, अपना कॉम्प्लीमेंट लॉ खत्म हो गया।
चलो अचीवमेंट कॉम्प्लीमेंट लॉ खत्म। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखो क्या दिया है अपना। अगला कौन सा लॉ दिया अपने को? अगला लॉ दिया अपने को इन्वॉल्यूशन लॉ या फिर law of double negation. Law of double negation better है ना कि हम लोग ना इसको इन्वॉल्यूशन लॉ बोल के बुलाएं क्योंकि वो प्रोफेशनल नाम है। Law of double negation, involution law. चलो यहाँ पे देखो, समझने की कोशिश करते हैं कि है क्या। इसको ऊपर लेके चलते हैं थोड़ा सा। सेवेंथ वाला यहाँ पे लिख देते हैं, सेवेंथ नहीं नहीं तुम नहीं, तुम आ जाओ। चलो ठीक है, क्या नाम है? इन्वॉल्यूशन लॉ। इन्वॉल्यूशन लॉ या फिर उसी को नाम क्या दिया था? Law of double negation. Law of double negation. यार कितना आसान है, इन्वॉल्यूशन सुन के तो कुछ नहीं समझ में आता। अभी तुम लोगों को बोलूंगा इन्वॉल्यूशन तो कुछ ही नहीं समझ में आएगा तुम लोगों को। तुम इंसेप्शन विंसेप्शन इवोल्यूशन पता नहीं कहाँ कहाँ घुस जाओगे तुम लोग। इन्वॉल्यूशन का मतलब नहीं समझा, इसको पढ़ो ना। लॉ ऑफ डबल निगेशन मतलब मान लो पी है, पी के बाहर क्या कर दिया, यहाँ पे निगेशन लगा है, उसके बाहर भी निगेशन लगा है, बाहर निगेशन उसके बाहर भी निगेशन, बाहर निगेशन और उसके बाहर भी negation, double negation, law of double negation. तो यार मैंने तुम लोगों को एक बार बताया था कि negation acts like as a minus, कैसे माइनस की तरफ काम करता है। तो माइनस माइनस क्या होता है, हट जाता है, प्लस आ जाता है। तो निगेशन निगेशन क्या हो जाएगा, हट जाएगा, सीधे सीधे वहाँ पे पी आ जाएगा। निगेशन एंड निगेशन एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते, आंसर पी आ जाता है। आंसर क्या आ जाता है, पी। कभी भी कहीं पे बाजू में दो दो निगेशन दिखे तो माइनस माइनस जैसे प्लस होता है हट जाता है, वैसे निगेशन निगेशन भी हट जाता है। समझ में आया? This is your involution law, एकदम चिंदी। अच्छा देखो तुमको कुछ और भी लिख के दिया था क्या? नहीं नहीं नहीं, देखो इधर ही लिख के दिया। I was wondering कि यार उस साइड क्या दिया होगा, डबल निगेशन तो इसमें लगा दिया मैंने, कुछ तो बचा ही नहीं करने के लिए, उधर कुछ दिया ही नहीं कि बचा करने के लिए कुछ बचना तो चाहिए। डबल निगेशन लगाना था, लगा दिया, अब इसमें थोड़ी एंड और और करते बैठेंगे, समझ में आया? तो डबल निगेशन रहेगा तो दिस निगेशन दिस निगेशन एक दूसरे को कैंसिल करेंगे, आंसर क्या आ जाएगा, P, minus minus cancel plus. समझ में आया? अचीवमेंट्स, एक और लॉ खत्म। चलते अपने अगले लॉ की तरफ। अगला लॉ क्या है अपना, डी मॉर्गन्स लॉ। अगला लॉ कौन सा है, डी मॉर्गन्स लॉ। इसको थोड़ा सा ऊपर कर लें, D D D De Morgan's law eight वाला, तुम नहीं, हाँ अब देखो De Morgan's law. Now what is this De Morgan law? यार ये तो कुछ अलग लग रहा है।
मतलब इतने सारे लॉ पढ़े, वहाँ पे हर वर्ड का कुछ मतलब था, पर यहाँ पे वो मतलब नहीं। डी मॉर्गन अपने को पता है किसी का नाम है, किसी का नाम है। तुमने डी मॉर्गन नाम अगर कभी पहले नहीं सुना होगा ना, तो मैं तुमको याद दिलाता हूँ, अगर तुमने 11th स्टैंडर्ड में सेट एंड रिलेशन चैप्टर अगर कभी पढ़ा हो तो वहाँ पे डी मॉर्गन्स लॉ का जिक्र किया गया है। लेकिन फिलहाल हम लोग सेट एंड रिलेशन में नहीं जाएंगे, फिलहाल हम लोग इधर ही रहते हैं। डी मॉर्गन एक बंदा है जिसने अपने को एक लॉ दे रखा है, तो हमने उसको थोड़ी सी रिस्पेक्ट दे दी, है ना, देनी पड़ेगी अपने को, डी मॉर्गन को रिस्पेक्ट देनी पड़ेगी क्योंकि उन्होंने अपने को लॉ दिया है। क्या लॉ दिया है उसकी बात करते हैं। चलो यहाँ पर देखो क्या लॉ दिया है उन्होंने। उन्होंने बोला कि अगर P और Q दिया है और बीच में और है, बाहर निगेशन है, तो आंसर कुछ ऐसा मिलेगा। अगर P और Q दिया है, बीच में एंड है, बाहर निगेशन है, तो आंसर कुछ ऐसा मिलेगा। यार ये देखा देखा नहीं लग रहा मेरे को। एक बात बताओ, तुमने, तुमने इससे पहले वाले एक्सरसाइज में 1.8 में तुमने दो रूल्स पढ़े थे। क्या पढ़ा था? एक तुमने पढ़ा था निगेशन ऑफ कंजंक्शन, एक तुमने क्या पढ़ा था? निगेशन ऑफ कंजंक्शन। अरे यार एक तुमने पढ़ा था negation of disjunction, negation of conjunction and negation of disjunction. अरे यहाँ पे भी कंजंक्शन लिख रहा हूँ मैं, डिसजंक्शन। तो तुमने पढ़ा क्या था वहाँ पे, वो बताओ ना जरा मेरे को। मैंने क्या बोला था, कंजंक्शन का मतलब क्या होता है, एंड। तो मैंने बताया था अगर दो स्टेटमेंट दिए, बीच में एंड है और इसका बोला निगेशन निकालने। कंजंक्शन का मतलब क्या होता है, एंड होता है। तो दो स्टेटमेंट दिए, बीच में एंड है, बीच में क्या दिया, एंड दिया और बाहर उसका निगेशन दे रखा है, मतलब उसका निगेशन करना है। तो इस टाइम पे मैंने क्या बोला था, ये जो निगेशन है ये क्या कहाँ पे अटैक करता है, अटैक करता है बीच वाले पे, ये एंड बन जाता है और, और ये निगेशन फिर पी के साथ भी चला जाता है, क्यू के साथ भी, मतलब निगेशन पी और निगेशन क्यू। याद है ऐसा कुछ? अगर नहीं याद है ना तो जाओ पहले 1.8 सीखो। यहाँ पर देखो निगेशन ऑफ डिसजंक्शन क्या होता था यार, डिसजंक्शन मतलब और होता है, मतलब अगर बीच में और दे रखा है, यहाँ पर P है यहाँ पर Q है और बोल दिया इसका निगेशन निकालो, तो इस केस में मैंने क्या बोला था, निगेशन अटैक्स ऑन मिडल वाला पार्ट और ये और क्या बन जाता है, एंड बन जाता है। ये भी एक बार P के साथ चला जाता है, एक बार Q के साथ, तो निगेशन P निगेशन Q। समझ में आया? And these two are De Morgan's law. यही दो क्या है अपने डी मॉर्गन्स लॉ है। मतलब निगेशन ऑफ कंजंक्शन जो तुमने पढ़ा था ना और निगेशन ऑफ डिसजंक्शन, ये दोनों हम लोगों को किसने दिया था, डी मॉर्गन ने। इसीलिए these two law are called De Morgan's law. इनको हम लोग क्या बुलाते हैं, डी मॉर्गन्स लॉ। समझ में आया? तो अरे ना एग्जाम अभी हम लोग जो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ना उसमें सारे के सारे लॉ यूज होने वाले, जितने लॉ हम लोग ऊपर से नीचे तक पढ़ रहे हैं सारे के सारे लॉ। अब तुम लोग को लग रहा, लगने लगा होगा कि यार बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा हो रहा है। नहीं नहीं, बहुत ज़्यादा नहीं हो रहा है, कम हो रहा है, बस कर लेंगे, कर लेंगे हम लोग। जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ना सब आसान लगने लगेगा अपने आप, जब यूज़ करने बैठेंगे तो। अच्छा ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अचीवमेंट्स, डन। तुम्हारे बुक के हिसाब से अपना लास्ट लॉ क्या है? कॉन्ट्रा पॉजिटिव लॉ। इसको ख़त्म करके थोड़ा सुकून मिलेगा अपने को कि लॉ पढ़ के हो गया, पर मैंने बोला सुकून ज़्यादा समय तक नहीं रहेगा। कुछ लॉ, कुछ अनसेड लॉ जो तुम्हारे बुक में नहीं दिए हैं वो भी अपने को पढ़ने हैं, ठीक है। तो चलो अगला लॉ करते हैं, कॉन्ट्रा पॉजिटिव लॉ। अगला कौन सा लॉ है? कॉन्ट्रा पॉजिटिव लॉ। और ये देख के तुम्हें बड़ा अच्छा लगेगा, है ना। अब देखो कुछ कुछ ऐसी चीज़ें आ रही है ना जो तुमने पहले से पढ़ रखी है, मज़ा आना चाहिए तुमको। 8 वाला हो गया, अगर तुमने नहीं पढ़ा है ना तो तुमको मज़ा नहीं आना चाहिए, फिर तुमको समझ में आना चाहिए कि तुम्हें पढ़ने की ज़रूरत है। डायरेक्टली 1.9 पे नहीं आना है, पहले 1.8 तक सॉल्व करना है। चलो यहाँ पर देखो 8 हो गया, नाइन्थ वाला करते, क्या नाम है? कॉन्ट्रा पॉजिटिव लॉ। क्या नाम है? Contrapositive law. Now what is this contrapositive law? याद है हमने हाँ, पढ़ा था 1.8 में, converse, inverse, contrapositive, converse, inverse और कॉन्ट्रा पॉजिटिव। याद दिलाता हूँ। अरे कन्वर्स में क्या पढ़ते थे? देखो कन्वर्स होता था, हम लोगों को एक स्टेटमेंट दिया रहता था पी कंडीशनल क्यू। हम कन्वर्स में क्या करते थे? पोजीशंस को इंटरचेंज कर देते थे, क्यू को इधर लेके आते थे, पी को उधर लेके चले जाते थे। अच्छा इन्वर्स में क्या करते थे? इन्वर्स में पोजीशन चेंज नहीं करते थे, जो जहां पर है वहीं पर रहेगा, बस दोनों में निगेशन लगा देंगे, मतलब पी इधर ही रहेगा, क्यू इधर ही रहेगा, बस यहाँ पे निगेशन पी आ जाएगा, यहाँ पे निगेशन क्यू आ जाएगा। What is contrapositive? Contrapositive में हम लोग दोनों ही कर देते थे, कॉन्ट्रा पॉजिटिव में हम लोग दोनों ही कर देते थे। क्या दोनों करते थे? पहले पी और क्यू को इंटरचेंज करते थे, मतलब यहाँ पे क्यू लेके आते थे, यहाँ पे पी, और फिर निगेशन लगाते थे। कन्वर्स में सिर्फ इंटरचेंज होता है, इनवर्स में इंटरचेंज नहीं होता, सिर्फ निगेशन लगता है। इसमें इंटरचेंज होने के बाद निगेशन लग जाता है। दिस इज कॉन्ट्रा पॉजिटिव, है ना। What is contrapositive law? मैं एक बात बताता हूँ तुम लोग, अगर तुम लोगों को कहीं पर पी कंडीशनल क्यू ऐसे स्टेटमेंट लिख के दिया है तो तुम इस पूरे को हटाकर उसकी जगह लिख सकते हो negation P conditional negation Q. तुम क्या लिख सकते हो? इसको हटाकर इसकी जगह इसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव, इसकी जगह इसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव। तो इसका, इसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव क्या होगा? इसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव पहले पोजीशंस को इंटरचेंज किया, फिर अरे उल्टा लिख दिया क्या मैंने, काय कर तो चलो देखो पहले, पहले तो पोजीशन इंटरचेंज करेंगे, क्यू को इधर पी को उधर, फिर दोनों में क्या लगा देंगे? निगेशन। समझ में आया? This is contrapositive law. सीधे सीधे बोलूँ तो स्टेटमेंट को हटाकर उसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव वहाँ पे लिख दो, ये दोनों सेम होंगे, चाहे तुम ये लिखो चाहे तुम ये लिखो, चाहे तुम इसकी जगह ये लेके आ जाओ इसकी जगह लेके आ जाओ, दोनों सेम होने वाले हैं। This is contrapositive law. ये कौन सा लॉ है? कॉन्ट्रा पॉजिटिव लॉ। इतना समझ में आया? एंड विथ दिस तुम्हारे बुक में जितने लॉ दिए थे ना वो खत्म हो गए ना। अब क्या करना, अभी भी कोई लॉ बचे हैं क्या? हाँ बचा, कुछ छोटे मोटे लॉ हैं जो हम लोगों को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, वरना ये एक्सरसाइज सॉल्व करना ना अपने लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। यहाँ पर देखो अब वो क्या है, आखिर ऐसा क्या बच गया यार पढ़ना।
हमने तो सब पढ़ने की कोशिश की, तो ऐसा बच क्या गया कि अभी तक पढ़ा नहीं हम लोगों ने? ऐसे कुछ लॉ थे तो बुक वाले ने क्यों नहीं दिए? मेरे को ना एक लॉजिकल सवाल पूछता हूँ तुमसे, उस लॉजिकल सवाल का आंसर दो। उससे पहले अचीवमेंट्स, चलो यहाँ पर देखो, एक लॉजिकल क्वेश्चन पूछता हूँ, उसका आंसर देना। क्या ये जितने लॉ थे यहाँ पर, तुमने जितने लॉ पढ़े ऊपर से लेके नीचे तक, सब में एंड हो रहा था, नहीं तो फिर क्या हो रहा था, और ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा था। यहाँ पे सब में देखो एंड हो रहा है, यहाँ पे सब में और हो रहा है। हमने जितने लॉ पढ़े सिर्फ दो दो स्टेटमेंट पढ़े, एंड करेंगे तो क्या होगा, और करेंगे तो क्या होगा, एंड करेंगे तो क्या होगा, और करेंगे तो क्या होगा। यार मेरे को एक बात बताओ, जब तुमने कनेक्टिव पढ़ा, जब तुमने क्या पढ़ा, कनेक्टिव पढ़ा, तो कनेक्टिव में तो तुमने चिल्ला चिल्ला के चार चार चीज़ें पढ़ ली। कनेक्टिव जब हम लोगों ने पढ़ा था सिंबॉलिक फॉर्म लिखते टाइम, तो हम लोगों ने कितने कनेक्टिव पढ़े थे यार? अगर एंड लिखा रहा तो उसको ऐसे डिनोट करते हैं, कंजंक्शन नाम है इसका, इसका नाम क्या है, कंजंक्शन, है ना। जब और लिखा रहा तो उसको ऐसे डिनोट करते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, डिसजंक्शन। हम्म अच्छा, जब इफ और देन लिखा रहा तो उसको ऐसे डिनोट करते हैं, इसको बोलते क्या है, इम्प्लीकेशन। इसको बोलते क्या है, इम्प्लीकेशन। एक और नाम होता है इसका, कंडीशनल। अगर लिखा रहा इफ एंड ओनली इफ, क्या लिखा रहा, इफ एंड ओनली इफ, तो उसको कैसे डिनोट करते हैं, डबल एरो से। इसको बोलते क्या है, डबल इम्प्लीकेशन। डबल एरो तो डबल इम्प्लीकेशन, सिंगल एरो तो इम्प्लीकेशन, बाय कंडीशनल भी बोलते हैं इसको। और तुमने जितने लॉ पढ़े, जितने लॉ पढ़े, तुमने किसी लॉ में और एंड की बात की तो किसी में तुमने और की बात की। यार इनके बारे में तो पढ़ लिया, इनके बारे में तो पढ़ लिया, ये दोनों भंडारे में आए, इनकी इज्जत नहीं है। क्वेश्चन मतलब मेरे को एक बात बताओ, अगर क्वेश्चन आया सॉल्व करने के लिए, क्वेश्चन में तुमको कहीं पे एंड दिया तो तुम तो फटाफट अरे मैंने बहुत सारे लॉ पढ़ रखे हैं, मैं लगा दूंगा वहाँ पे कोई ना कोई लॉ, आंसर आ जाएगा। तुमको क्वेश्चन में और आया, अरे मैंने बहुत सारे लॉ पढ़ रखे हैं, है ना, पूरी कानून पढ़े, पूरा एलएलबी इधर ही कर लिया मैंने, मैं कोई ना कोई लॉ लगा दूंगा, आंसर आ जाएगा। एंड और दोनों मिक्स दे दिया तो भी आंसर आ जाएगा। लेकिन मुझे एक बात बताओ, जब क्वेश्चन में कंडीशनल पकड़ा देगा तुमको, बाय कंडीशनल पकड़ा देगा तुमको, तब क्या करोगे? कोई लॉ पढ़ा तुमने? एक भी लॉ तुम्हारे बुक में तुमने देखा कंडीशनल का दिया था फिर बाय कंडीशनल का दिया था? नहीं दिया था। और क्यों क्वेश्चन में नहीं आएगा क्या? ऐसा मत सोचना, ऐसा मत सोचना कि एंड और और पढ़ाया तो क्वेश्चन में एंड और और ही आएगा, है ना। इतना अच्छा नहीं है MaharashtraBoard, क्वेश्चन में सब दे देगा।
क्वेश्चन में एंड भी देगा, क्वेश्चन में और भी देगा, कंडीशनल भी देगा, बाई कंडीशनल भी देगा। तो यार जब कोई लॉ ही नहीं पढ़ा तुमने कंडीशनल बाई कंडीशनल का, तो सॉल्व क्या करोगे बताओ? फिर लेके बैठ जाओगे, अरे सर आपने तो एंड पढ़ाया था और पढ़ाया था, ये एरो कहाँ से आ रहा है? ऐसा नहीं होता बच्चा। कुछ ऐसे लॉ हैं जो वहाँ पे लिखे नहीं हैं, मे बी वो कहीं आगे कोने वोने में लिख के दिया हो, मैंने टेक्स्ट बुक अच्छे से नहीं पढ़ा, लेकिन हाँ इतना पता है, वो लॉ मुझे पता है, मैं तुमको बता सकता हूँ, और वो तुम्हारे लिए जानना ज़रूरी है, वो तुम्हारे लिए जानना ज़रूरी। तो व्हाट इज़ दिस लॉ? अच्छा इसको क्या बोलते थे? इसको, इसको दो नाम होते थे, इम्प्लीकेशन, और एक नाम क्या होता था? कंडीशनल, और एक नाम क्या होता था? कंडीशनल। अच्छा इसको क्या बोलते थे? इसको बोलते थे डबल इम्प्लीकेशन, और एक नाम क्या होता था? बाय कंडीशनल। क्या नाम होता था? Biconditional. So we are going to study now two more law. एक लॉ जिसका नाम होगा कंडीशनल लॉ। कौन सा लॉ? कंडीशनल लॉ। और एक लॉ जिसका नाम होगा biconditional law. And these two, whether they are given in your text book और not, these two are very important law for your boards. तुम्हारे बोर्ड्स में जितने भी एग्जाम आएंगे कहीं पर भी कंडीशनल आ सकता है, बाई कंडीशनल आ सकता है। वहाँ पर अगर तुम अटकना नहीं चाहते हो तो तुम्हें दो लॉ सीखने पड़ेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं, बहुत बकवास कर ली हमने। ना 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 ना, तुम आ जाओ। हम्म हम्म चलो ठीक है। ये कितने लॉ पढ़े थे हम लोगों ने अभी भी? नौ पढ़े थे। चलो, these are our tenth and important tenth and eleventh law. अब अपना टेंथ लॉ पढ़ते हैं जिसको हम लोग बोलेंगे कंडीशनल लॉ। कौन सा law? Conditional law. Now what is this conditional law? Conditional law पहले देखते हैं कि कंडीशनल लॉ बोलता क्या है, उसके बाद समझने की कोशिश करेंगे कि कहाँ से आया और क्यों आया, ज़रूरत क्या पड़ गई अपने को। कंडीशनल लॉ बोलता है कि अगर कहीं पे तुमको P कंडीशनल Q ऐसा लिखा हुआ दिखे, तुमको कहीं पे P कंडीशनल Q ऐसा लिखा हुआ दिखे, तो तुम इसकी जगह लिख सकते हो निगेशन P और Q। तुम इसकी जगह क्या लिख सकते हो? निगेशन P और Q। ध्यान से देखना, कहीं पे भी अगर तुमको P कंडीशनल Q लिखा हुआ दिखे तो तुम इसकी जगह लिख सकते हो निगेशन P और Q। अब देखो इतना तो समझ गया यार, ठीक है, ये दिखेगा तो ये लिख देंगे, पर सवाल यह है कि यार पहली बात तो ये आया कहाँ से, दूसरी बात क्यों, आखिर क्यों लिखना है, वो अच्छा दिख रहा है ना यार, ज़बरदस्ती इतना क्यों निगेशन और और घुसाना बीच में हम लोगों को। समझते पहले समझते कि कहाँ से आया। मैं क्या बोल रहा हूँ यहाँ पर बाजू में देखते हैं ना, क्या दिया था, P conditional Q, P कंडीशनल क्यू। अच्छा तुम्हें एक बात पता थी, हम लोगों ने अभी पढ़ा था involution law, involution law, double law of double double negation. क्या बोलता था कि अगर किसी चीज़ में दो बार निगेशन लगा दो तो आखिर में आंसर में वही आता है। इसका मतलब इसमें मैं अगर दो बार निगेशन लगा दूं तो कोई फ़र्क पड़ेगा? नहीं फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि निगेशन निगेशन कट जाता है, लास्ट में आने वाला तो वही है, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा ना। चलो ठीक है, अब इस डबल निगेशन को ना सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। यार निगेशन की एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी हम लोगों ने, क्या पढ़ा था कि ये जो निगेशन होता है कभी भी किस पे अटैक करता है, बीच वाले पार्ट पे। एक मिनट, कुछ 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 मिस्टेक की हम लोगों ने, एक मिनट रुको, निगेशन अच्छे से नहीं लगा हम लोगों ने। एक निगेशन अपने को किधर लगाना चाहिए, एक second, red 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 red, एक निगेशन अपने को लगाना चाहिए यहाँ पर, यहाँ पर, और एक निगेशन यहाँ पर। देखो डबल निगेशन लगा लिया मैंने, मैंने क्या कर दिया, बाहर दो दो निगेशन लगा दिया। और मैं लगा सकता हूँ क्या? हाँ मैं ऑफकोर्स लगा सकता हूँ। क्यों लगा सकता हूँ? क्योंकि मैंने अभी अभी पढ़ा था इन्वॉल्यूशन लॉ, डबल निगेशन आखिर में हट जाता है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो डबल निगेशन लगा दो। मैंने यहाँ पे भी एक निगेशन लगा दिया, यहाँ पे भी। अच्छा मैंने मैंने निगेशन की एक बहुत अच्छी सी प्रॉपर्टी पढ़ाई थी तुम लोगों को 1.8 में कि निगेशन कभी भी किस पर अटैक करता है, बीच वाले टर्म पे, बीच वाले सिंबल के ऊपर अटैक करता है। तो अगर ये बीच वाले सिंबल के ऊपर अटैक करेगा तो होगा क्या? होगा कुछ यूँ कि हम लोग ने पढ़ा है यार निगेशन ऑफ इम्प्लीकेशन क्या आता है, ये बन जाता है एंड, ये क्या बन जाता है एंड। ये सब हम लोगों ने 1.8 में किया। अगर इसको समझना चाहते हो 1.8 देखना, तो ये क्या बन जाता है, एंड बन जाता है। और ये जो निगेशन होता है सिर्फ किसके साथ जाता है, जिस साइड में एरो पॉइंट कर रहा है, तो एरो किसको पॉइंट कर रहा है, क्यू को, तो इसे पे निगेशन क्यू यहाँ पर जाएगा और पी एज इट इज आएगा। पी क्या आएगा, एज इट इज. तो ये निगेशन तो हट गया क्योंकि इसने अंदर क्या कर लिया, अपना रूल लगा दिया, ऐसा कुछ आ गया। पर ये बाहर वाला निगेशन अभी बचा है। अब ये भी निगेशन अंदर अटैक करेगा जाके, ये भी निगेशन क्या करेगा, अंदर अटैक करेगा, ये बीच वाले को अटैक करेगा। अच्छा मुझे बताओ बीच वाला क्या है, और दिया है, बीच वाले में क्या दिया है, और दे रखा है, तो एंड they रखा है, तो एंड क्या बन जाएगा, और बन जाता है। हमने पढ़ा है निगेशन जब अटैक करता है तो एंड और बन जाता है। और फिर ये निगेशन दोनों के साथ जाता है, पी के साथ भी क्यू के साथ भी। पी के साथ जाएगा तो पी क्या हो जाएगा, निगेशन पी। क्यू के साथ जाएगा, अरे डबल निगेशन क्यू, दोनों निगेशन नहीं लिखते हैं, हट जाता है, तो बचेगा क्या, सिर्फ क्यू। तो यहाँ से मुझे मिला कि this P conditional Q can be written as negation P और क्यू, ऐसा लिखा जा सकता है। This is your conditional law. यही क्या अपना कंडीशनल लॉ कहाँ से आया, डबल निगेशन लगा के आया आंसर। अब ना सवाल ये आता है, तुम्हारे मन में भी सवाल होगा, मेरे मन में भी सवाल है, आखिर क्यों क्यों ऐसा किया हम लोगों ने, ऐसा करना ज़रूरी है क्या अपने को? देखो मैं बताता हूँ, पता है प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम वाज दिस ना कि हम लोगों ने जितने लॉ पढ़े सब एंड और और पे अप्लाई होते हैं, और अगर गलती से क्वेश्चन कंडीशनल का आ गया तो हम कुछ कर ही नहीं सकते, नो सिंप्लीफिकेशन, कुछ कर ही नहीं पाएंगे, क्योंकि कंडीशनल का कोई अपने को लॉ ही नहीं पता है।
है ना। तो हम लोगों ने क्या सोचा, अगर अपने पास कुछ है ऐसा तरीका हो कि हम लोग कंडीशनल को गायब ही कर दे, कंडीशनल को क्या कर दे, गायब कर दे, कंडीशनल की जगह पे एंड और और आ जाए तो कितना अच्छा लगेगा ना। मतलब सोचो कंडीशनल से क्या तकलीफ है, कंडीशनल के बारे में कुछ पता ही नहीं, तो अगर कंडीशनल को हटा के एंड या फिर और आ जाए तो मज़ा आ जाएगा। तो बस हम लोग ने यहाँ पर वही किया है, जैसे ही कंडीशनल आएगा हम लोग ये वाला लॉ लगाएंगे, कंडीशनल लॉ, और कंडीशनल गायब हो जाएगा। और एक बार कंडीशनल गायब हो गया, ये और है, हम लोगों ने और के बारे में बहुत सारे लॉ पढ़ रखे हैं, अपना क्वेश्चन आसान हो जाता है इससे, समझा। और एक लास्ट लॉ पढ़ते हैं हम लोग, वो क्या है अपना बाई कंडीशनल लॉ। एक लास्ट अपना कौन सा लॉ होगा, biconditional law. Now what is this biconditional law? अच्छा, कंडीशनल आया तो उसको हटाने का तरीका हमने देख लिया, उसको हटाएंगे, उसकी जगह पे वो लिख देंगे गायब कंडीशनल। यार बाई कंडीशनल के लिए भी ऐसा कोई तरीका है क्या? हाँ है ना। क्या है, अगर तुमको कभी भी कहीं पे लिखा हुआ मिले पी बाई कंडीशनल क्यू, क्या लिखा हुआ मिले तुमको, पी बाई कंडीशनल क्यू, तो यहाँ पर बहुत लॉजिकली हम लोग इसको स्प्लिट कर सकते हैं दो पार्ट्स में। कितने पार्ट्स में? दो पार्ट्स में। मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, एक बार पी के साथ, एक बार देखो डबल एरो है ना, एक बार एरो उस साइड पॉइंट कर रहा है, एक बार इस साइड पॉइंट कर रहा है, तो मैं क्या करता हूँ, एक बार मैं ऐसे लिख देता हूँ पी कंडीशनल क्यू, मैंने एक बार एरो को सिर्फ उसी साइड पॉइंट कराया, और एक बार ऐसे लिख देता हूँ क्यू कंडीशनल पी, लिख सकता हूँ ना मैं पी कंडीशनल क्यू। एक बार पी कंडीशनल क्यू मतलब पी क्यू को पॉइंट करेगा, एक बार Q conditional P, Q P को पॉइंट करेगा, और इन दोनों के बीच में कौन सा सिंबल डालेंगे हम लोग, एंड। कौन सा सिंबल डालेंगे हम लोग, एंड। समझ में आया? बहुत आसान है। This is biconditional law कि कभी भी अगर अपने को पी बाई कंडीशनल क्यू दिखेगा तो एक बार मैं पी कंडीशनल क्यू लिख दूंगा, एक बार क्यू कंडीशनल पी लिख दूंगा, और बीच में क्या लगा दूंगा, एंड लगा दूंगा। This is the biconditional law. यही कौन सा लॉ है, बाई कंडीशनल लॉ। ये बहुत ही कॉमन सेंस वाला टॉपिक है, इसमें कोई प्रूफ नहीं है कि ये ऐसा कैसे आया, ये ऐसा इसलिए लॉजिकली आया। लॉजिकली क्या दोनों साइड लगा हुआ है ना एरो, एक बार इधर लगा दो, एक बार इधर लगा दो, की फर्क पैंदा है, समझ में आया? तो बस इसी के साथ ये लॉ भी खत्म हो गया। अब हम लोगों ने मिला जुला कर पूरे ग्यारह लॉ तो क्या कर लिए, पढ़ लिए। अब इन लॉ को यूज़ कैसे करना है, अच्छा याद कैसे रखना है, तो याद रखने का सिर्फ एक तरीका है, चार पांच बार पहले उसको पढ़ो, अच्छे से देखो उसको कि क्या दिया है क्या नहीं दिया है। और हाँ, सिर्फ पढ़ने से होगा नहीं, है ना, बेटर अंडरस्टैंडिंग अच्छे से याद कब होगा, जब हम लोग उसको यूज़ करेंगे। हम लोग जब Exercise 1.9 के क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे ना, सारे के सारे लॉ दिमाग में छप जाएंगे। लेकिन हाँ, क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले पढ़ना ज़रूरी है, याद करना ज़रूरी है कि जब सॉल्व करें तो कुछ तो अपने को पहले से आता हो, समझ में आया? तो Exercise 1.9 के जो क्वेश्चन है उसको अगले वीडियो में स्टार्ट करेंगे। ये वीडियो फिलहाल के लिए बहुत लंबी जा चुकी है। वीडियो अगर तुम लोगों को लग रहा है बहुत लंबी है, 1.5 पे करके देखो, स्लो लग रहा है 2x करके देखो, बस देखो एक बार लिख के रख लो सब कुछ और अच्छे से याद करने की कोशिश करो। नेक्स्ट वीडियो में वन पॉइंट स्टार्ट करते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.